हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल कक्षा गणित में। बच्चों हम लोग पढ़ रहे थे सारणिक अर्थात डिटर्मिनेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण एक्सरसाइज जो कि बिल्कुल एकदम आखिरी एक्सरसाइज है विविध प्रश्नावली। बच्चों यहाँ से सारे मिले जुले प्रश्न होते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नावली है जिसमें आपने इससे पहले वाले वीडियो में कुल 10 प्रश्नों को कंप्लीट कर लिया था। आज यहाँ पर ग्यारहवें प्रश्न से बच्चों स्टार्ट करते हैं, ठीक है। पूरा एकदम वीडियो लास्ट तक देखोगे, बचे हुए सारे प्रश्न यहाँ पर हम कंप्लीट करने वाले हैं बच्चों। चलो यहाँ पर ग्यारहवां प्रश्न देखो बच्चों, बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार बोर्ड में पूछा गया है। तो बच्चों यहाँ से ये सारणिक दिया गया है और इसको हमें इसके बराबर प्रूव करके दिखाना है। देखो कैसे करते हैं। पहला काम तो ये होता है यहाँ से एल एच एस लें। एल एच एस लिखा है डिटर्मिनेंट ऑफ अल्फा, यहाँ बीटा, यहाँ गामा, और इसके बाद दूसरे कॉलम पर है alpha square, beta square, gamma square, और यहाँ तीसरे वाले कॉलम पर है beta plus gamma, gamma plus alpha, और यहाँ से है अल्फा प्लस बीटा। ये हमारा एल एच एस, ठीक है बच्चों। इसके बाद यहाँ पर देखो इसको हमें यहां तक ले आना है बच्चों। इसमें देखो ध्यान से alpha plus beta plus gamma ले आना है, है ना। एक गुणनखंड इसका alpha plus beta plus gamma है। तो यहां से बच्चों अगर C1 और C3 को जोड़ के लिख दिया जाए, C1 और C3 को जोड़ के लिख दिया जाए तो निश्चित रूप से alpha plus beta plus gamma हो जाएगा, ये भी alpha plus beta plus gamma हो जाएगा, और ये भी बिल्कुल alpha plus beta plus gamma हो जाएगा। तो यहां से हमें पहला ऑपरेशन इस प्रकार से करना है कि C3 को बदलें और C3 और C1 को जोड़ के लिख दें, ठीक है। इस पर लिखना चाह रहे, क्या लिखना चाह रहे, यहां इसको जोड़ के लिखना चाह रहे, ठीक है। चलो यहां से समझो पूरी बात बच्चों। इसको तो कुछ भी नहीं बदला गया है तो अल्फा बीटा गामा को तो ज्यों का त्यों लिखना है। इसको भी नहीं बदला गया है, alpha square beta square gamma square, इसको भी हमें ज्यों का त्यों रखना है, बस इसको बदल के लिखना है। इसको जोड़ते जाओ और यहां लिखते जाओ। अल्फा के साथ इसको जोड़ोगे तो alpha plus beta plus gamma हो जाएगा, और यहां पर भी बिल्कुल वही चीज है। देखो यहां इसको बीटा को इसके साथ जोड़ोगे तो alpha plus beta plus gamma हो जाएगा, तो यहां भी alpha plus beta plus gamma लिखना है, और इसको इसके साथ जोड़ोगे वही बात alpha plus beta plus gamma, यहां भी बच्चों alpha plus beta plus gamma ही मिलेगा। यहां तक बच्चों ठीक है, कोई डाउट वाली बात नहीं। आगे अब आप यहां देखो C3 है ना, C3 और C3 में से आपको सीधा सीधा alpha plus beta plus gamma common दिखाई दे रहा है बच्चों, है ना। तो कॉमन ले लेते हैं यहां से, यहां से लिखना है आपको C3 से alpha plus beta plus gamma common लेने पर, ठीक है।
कॉमन लेने पर, तो यहां से बच्चों जब कॉमन लेंगे तो यहां से हमें alpha plus beta plus gamma common लेके बाहर निकाल लेना है, ठीक है। अब इसको तो ज्यों का त्यों फिर लिख देना है अल्फा बीटा गामा, यहां इसको भी ज्यों का त्यों लिख देना है alpha square beta square gamma square, और यहां से हमने कॉमन ले लिया तो वन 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 बचेगा बच्चों, ठीक है कि नहीं? इतनी बात समझ में आई बच्चों, यहां तक क्लियर है, किसी को कोई डाउट? चलिए और आगे बढ़ते हैं, और आगे आ जाओ बच्चों। अब ये alpha plus beta plus gamma लिखा है, इसको तो लिखा रहने बिल्कुल ठीक है, लेकिन अब यहां पर देखो इस सारणिक को कैसे हल करोगे, आगे इसको बढ़ाओ बच्चों। हमारा पहला उद्देश्य ये होता है कि प्रसार करने से पहले जितने ज्यादा से ज्यादा इसके एलिमेंट्स जीरो हो सकते हैं वो किए जाते हैं। तो यहां से बच्चों बिल्कुल सीधी बात है कि अगर इस आर वन में से are to घटा दिया जाए तो एक जीरो बन जाएगा, are to में से आर थ्री, आर थ्री घटा दिया जाए तो भी आपका एक एलिमेंट जीरो हो जाएगा। तो बस यही सब कुछ हमें करके लिख देना है। देखो आर वन को बदल के लिख दें बच्चों, R one minus R two कर दें, और are to को भी बदल के लिख देंगे तो are to में से आर थ्री घटा के लिखेंगे, ठीक है। तो यहां देखिए आपके पास alpha plus beta plus gamma ज्यों का त्यों, और यहां से आर वन को बदल के लिखना है इस प्रकार से कि इस आर वन में से are to घटा के लिखना है, अल्फा में से बीटा घटा के लिखना है, तो यहां हमें मिल जाएगा अल्फा माइनस बीटा, ठीक है। और इसके बाद यहां पर भी बिल्कुल वही alpha square minus beta square, alpha square में से बीटा स्क्वायर घटा के लिखना है, एक में से एक घटा के लिखना है बच्चों, ये तो जीरो बिल्कुल सही बात है, जीरो हो जाएगा। यहां भी बिल्कुल ये are to को बदल के लिखना है, are to में से आर थ्री घटा के लिखना है, बीटा माइनस गामा हो जाएगा बच्चों, बीटा माइनस गामा यहां लिखना है, beta square minus gamma square लिखना है, बिल्कुल ठीक है। यहां से एक में से एक घटाओगे ये भी आपका जीरो हो जाएगा, यहां से गामा, गामा स्क्वायर और एक ज्यों का त्यों। इतनी बात ठीक है बच्चों, क्लियर बात है, किसी को कोई डाउट नहीं। अब मेरे ख्याल से यहां से एकदम एक सीधी बात है कि अल्फा माइनस बीटा यहां से कॉमन है, बीटा माइनस गामा यहां से कॉमन है, तो बस ये दोनों कॉमन ले लेते हैं। आर वन से alpha minus beta, R one से अल्फा माइनस बीटा तथा are to से बीटा माइनस गामा कॉमन लेने पर, ठीक है, कॉमन लें तो कॉमन लेने पर बच्चों क्या बचेगा, देखो कॉमन लेने पर यहां लिख देते हैं alpha plus beta plus gamma, और इसके बाद यहां देखो ये कॉमन मिल जाएगा अल्फा माइनस बीटा, ऊपर वाली रो से पहली रो से अल्फा माइनस बीटा कॉमन है, दूसरी वाली रो से बीटा माइनस गामा कॉमन है, तो अब बचेगा वो लिख देते हैं। देखो बच्चों यहाँ एक बचेगा, यहां से अल्फा माइनस बीटा जब कॉमन निकल के जाएगा तो अल्फा प्लस बीटा यहीं पर आपको छोड़ देना है, ठीक है। इसके फैक्टर करोगे तो alpha minus beta alpha plus beta होंगे, अल्फा माइनस बीटा बाहर निकाल लिया तो अल्फा प्लस बीटा यहीं छोड़ दिया, और ये आपका जीरो तो किसी में कॉमन लेने से जीरो से कुछ भी कॉमन लिया जाए जीरो बचता है। यहां से भी बिल्कुल बीटा माइनस गामा कॉमन निकल के आएगा तो एक लिखना है, यहां से बचेगा बीटा प्लस गामा बचेगा, यहां जीरो लिखना है, यहां ज्यों का त्यों लिख दें गामा गामा का स्क्वायर और ये आपका एक, ठीक है, इसको हम ज्यों का त्यों लिख लेते हैं। करेक्ट है बच्चों, इतनी बात समझ में आई। इसके और आगे बच्चों देखो तो आपको ये दिख रहा होगा कि अब तो सिंपल सी बात है, हम क्यों झंझट में पड़े भाई, यहां पर दो एलिमेंट्स जीरो हो गए, बस इस एक के सापेक्ष प्रसार कर दो, इसका इसमें गुणा माइनस इसका इसमें गुणा, that's all. ठीक है, बस इतना काम कर लेते हैं। तो alpha plus beta plus gamma ये ज्यों का त्यों, अल्फा माइनस बीटा ये भी ज्यों का त्यों, बीटा माइनस गामा ये भी ज्यों का त्यों। यहां से क्या लिखते हैं बच्चों, सी थ्री के सापेक्ष प्रसार करने पर, ठीक है, सी थ्री के, सी थ्री के सापेक्ष, सी थ्री के सापेक्ष प्रसार करने पर, ठीक है, यहां पर कलम बदल के लिख देते हैं, थोड़ा घना हो रहा है, है ना, तो यहां लिख देते हैं सी थ्री के सापेक्ष प्रसार करने पर, प्रसार करने पर, तो सी थ्री ये है, इसके सापेक्ष जब प्रसार करोगे तो बच्चों क्या मिलेगा, यहां से देखो, यहां से हमें कुछ इस प्रकार से लिखना है। देखो ये ब्रैकेट बनाओ, पहला एलिमेंट जीरो है, फिर माइनस दूसरा एलिमेंट जीरो है, प्लस तीसरा एलिमेंट वन है, और यहां से देखो इसको और इसको कैंसिल करोगे तो इसका गुणा इसमें, मतलब बीटा प्लस गामा लिखना है, फिर माइनस और एक का गुणा यहां करोगे तो अल्फा प्लस बीटा क्या हो जाएगा, अल्फा माइनस बीटा हो जाएगा। ठीक है, क्लियर बच्चों, यहां माइनस का बीटा है और ये प्लस का बीटा आपस में कैंसिल हो रहा है, जो बचेगा समझो वही आंसर है बस, alpha plus beta plus gamma, यहां पर अल्फा माइनस बीटा, ये बीटा माइनस गामा, और इसके बाद यहां पर आप देख सकते हो बीट गामा माइनस अल्फा लिखना है। ठीक है बच्चों, गामा माइनस अल्फा आप देख रहे हो बिल्कुल एकदम यही आर एच एस है। ठीक है, ये क्या है, आर एच एस। क्लियर बच्चों, तो पहला काम तो ये होता है कि जब हमें ये सिद्ध करवाने जैसा प्रश्न होता है तो पहले हमें आंसर को देखना होता है कि भाई हम यहां तक कैसे पहुंचे। हमें यहां पर ये दिखाई दिया कि भाई ब्रैकेट में जो एक गुणनखंड है उसमें alpha plus beta plus gamma ले आना है, तो बच्चों सीधा हमें दिखाई दिया कि भाई सी वन है और सी थ्री है, इसको जोड़ दे तो alpha plus beta plus gamma common हो जाएगा। तो बस वही हमने किया है, इसको और इसको जोड़ के हमने यहां पर लिख लिया। इसके बाद यहां से सी थ्री से हमने alpha plus beta plus gamma plus ये कॉमन लेके बाहर निकाला तो वन वन वन, यहां वन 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 बचेगा। सिंपल सी बात है। बस यहां पर अब आगे इसके एलिमेंट्स जीरो करने की बात समझो तो जीरो कर लिए, पहले आर वन है, ये are to है, तो आर वन में से are to घटाया, फिर are to में से आर थ्री घटा के यहां पर हमने दो ऑपरेशन कर लिए, दो जीरो आ गए, फिर इसके बाद सी थ्री के सापेक्ष इसका प्रसार कर लिया, बस समझो आंसर। ठीक है, बड़े आराम से बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, नोट करें।
इसके आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर बारहवें पर आते हैं। चलो इसको जल्दी से नोट करें। क्वेश्चन नंबर बारहवां क्या कह रहा है भाई, देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारहवां, चलिए बारहवां क्वेश्चन बच्चों यहां से लिख रहा है कि भाई यहां पर बिल्कुल एकदम आसान सा है, ये भी आपका क्वेश्चन आसान है। देखो बारहवां है, इसमें लिखा है पहली वाली कॉलम पर है एक्स वाई जेड और दूसरी वाली कॉलम पर है x square y square z square, x square y square z square है, और तीसरी वाली कॉलम पर है one plus p x cube, one plus p into x का cube, one plus p into y का cube, one plus p into z का क्यूब। ठीक है बच्चों, इतना है ये। और आंसर हमें क्या ले आना है, बराबर में सिद्ध करके क्या दिखाना है, one plus p into x y z, दूसरा ब्रैकेट क्या है, दूसरा ब्रैकेट है आपका x minus y, x minus y, y minus z, और तीसरा ब्रैकेट है जेड माइनस एक्स। ठीक है बच्चों, ये हमें सिद्ध करके दिखाना है। चलिए बिल्कुल आसान सा ये भी प्रश्न है बच्चों, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो ध्यान से समझो बच्चों, यहाँ पर जो एल एच एस है, एल एच एस, इसके बारे में थोड़ा ध्यान से समझो। एक प्रॉपर्टी आपको बताई हमने क्या, कि अगर कभी कोई पंक्ति या कोई स्तंभ दो पदों के योग के रूप में लिखा गया हो, यहां पर ये वाला स्तंभ दो पदों के योग के रूप में लिखा गया है, तो अगर ऐसा होता हो कि कोई दो, कोई एक पंक्ति दो पदों के योग के रूप में हो या एक स्तंभ दो पदों के योग के रूप में अगर होता है, तो इस सारणिक को दो सारणिकों में विभक्त किया जा सकता है। उसी कोट के दो सारणिक बन जाएंगे। कैसे, देखो यहां पर हम सीधा तोड़ के लिख देते हैं बच्चों। पहला सारणिक इस प्रकार से एक्स बाई जेड और यहां से x square y square z square और ये आपका वन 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 इस प्रकार से लिखना है। ठीक है, पहला सारणिक ये हो गया। फिर इसके बाद प्लस का निशान लगाओ, दूसरा सारणिक क्या लिखना है, ये तो हमें ज्यों का त्यों लिखना है एक्स बाई जेड, यहां पर x square y square z square और यहां पर आपको लिखना है पी इंटू एक्स का क्यूब, पी इंटू वाई का क्यूब, पी इंटू जेड का क्यूब। बोलो बच्चों, इतनी बात समझ में आई? क्या किया हमने, यहां पर इस सारणिक को दो सारणिकों में तोड़ दिया गया है। बस पहले ये रो, ये कॉलम, फिर ये कॉलम और लास्ट में ये यहां पर दो कॉलमों को जोड़ दिया गया है। तो बस यहां पर पहले यहां जो पहला पहला ये है ना, वन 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 ये लिखना है और इसके बाद प्लस करके ये वाला लास्ट में ये लिख देना, ठीक है। इनको तो ये कॉलम ज्यों के त्यों रखने, कॉलम को नहीं बदलना, क्योंकि यहां पर जो तीसरा कॉलम है इस कॉलम को योग के रूप में लिखा गया है, तो बस उसको पहले वाले को यहां लिख देना है, प्लस प्लस करके जो जोड़ी गई संख्या उसको हम दूसरे वाले सारणिक में लिख देते हैं, ठीक है। तो बच्चों इस प्रकार से अब आगे की बात समझो, अब आगे की बात बड़े आराम से देखो। यहां पर बच्चों ऐसा लग रहा है कि यहां से तो बहुत चीजें कॉमन दिखाई दे रही है ना, यहां से आप देख सकते हो एक्स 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 सारे आर वन से आर वन से एक्स कॉमन है और ये are to S में से वाई कॉमन है, यहां से जेड कॉमन है बच्चों, ये तो सीधी सीधी कॉमन दिखाई दे रही है। और एक और बात है, ये सी थ्री है, इसमें से देखो पी कॉमन है, पी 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 है ना, कॉमन है। तो बच्चों यहां से कॉमन ले लेते हैं, पहले सारणिक में कुछ भी नहीं करना है, ये आपका एक्स एक्स स्क्वायर और एक यहां से बाई बाई का स्क्वायर एक और यहां से जेड जेड स्क्वायर और एक लिखना है, ठीक है। इसके बाद आगे यहां से प्लस का निशान लगाओ और यहां से हमें कॉमन लेना है। देखो क्या कॉमन लें, यहां से एक्स, यहां से क्या कॉमन है एक्स, यहां से क्या कॉमन है वाई, यहां से कॉमन है जेड और यहां से कॉमन है पी, इतना हम कॉमन ले लेते हैं, ध्यान से समझो। तो बच्चों यहां बचेगा वन, यहां बचेगा एक्स और यहां पर एक्स स्क्वायर बचेगा, पी तो कॉमन चला गया, एक्स स्क्वायर केवल बचेगा, ठीक है। यहां भी बिल्कुल वही बात है, वाई कॉमन चला जाएगा, वन वाई कॉमन चला जाएगा तो एक वाई बचेगा और यहां से वाई क्यूब है, एक वाई कॉमन चला जाएगा तो वाई स्क्वायर बचेगा, पी कॉमन में चला गया, ठीक। यहां भी बिल्कुल वही बात है, पी तो कॉमन में चला गया, जेड कॉमन फिर से दिखाई दे रहा है तो यहां वन, यहां पर बचेगा जेड और ये आपका जेड का स्क्वायर, करेक्ट है बच्चों इतनी बात, ठीक है। अब तो मेरे ख्याल से और भी सिंपल है, जो हमने किया है ना वहां जो यहां पर किया है वो आप यहां पर लिख सकते हो, यहां पर आप लिख लिया करो, ठीक है। हमने क्या क्या किया है, यहां से हमने किया है R one, R one comma R two comma R three से क्रमशः से क्रमशः, चलो एक बात और कर देते हैं, यहां पर एक जो और पी कॉमन लिया ना वो कहां से लिया है, सी थ्री से, तथा सी थ्री तथा सी थ्री से क्रमशः एक्स कॉमा वाई व जेड तथा तथा पी कॉमन लेने पर, कॉमन लेने पर ऐसा हमने किया है बच्चों, ठीक है। यहां पर इतनी बात आप लिख दिया करो, जो भी हमने किया है ना वो लिख देते हैं। तो आगे बढ़ाएं, देखो बच्चों अब यहां तक हम लोग पहुंच गए। ध्यान से अगर देखा जाए तो इस सारणिक और इस सारणिक में थोड़ा सा अंतर है, बस जो आपके कॉलम है ना इधर के उधर लिखे, अगर आप चाहो तो इनको दोनों को बिल्कुल सिमिलर बनाया जा सकता है। देखो कैसे, थोड़ा ध्यान दो, बच्चों यहां पर ये आपकी तीसरी वाली जो कॉलम है ना, यहां पर उसकी पहली कॉलम है, तो बच्चों इसको हम उठा के यहां ले आए, कोई समस्या थोड़ी है भाई। कॉलमों को तो आपस में बदला जा सकता है, रो को आपस में बदला जा सकता है, केवल बदलने पर क्या होता है, कोई दो अथवा कोई दो कॉलम, कोई दो रो अथवा कोई दो कॉलम बदलने पर सारणिक का साइन बदल जाता है, इतनी बात है। तो अगर इनको यहां से एक्सचेंज करेंगे तो केवल क्या होगा, इसका निशान माइनस हो जाएगा। तो माइनस यहां लिख लेते हैं। देखो क्या किया गया है, इसको भी आप लिख जरूर दिया करो। हम यहां पर क्या करना चाह रहे हैं, C1 और C3 को बदलना चाह रहे हैं। क्या करना चाह रहे हैं बच्चों, C1 C3 को बदलना चाह रहे हैं। तो यहां पर C3 जो लिखा है उस पर है वन वन वन, ठीक है, क्या है वन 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 है। इसको यहां लिखेंगे तो भाई यहां पर एक्स बाई जेड लिख दें, इसको बदला गया नहीं है तो बिल्कुल ज्यों का त्यों x square y square z square लिखना है। करेक्ट है बच्चों, माइनस केवल हो गया। यहां से सी थ्री को सी वन पर लिख दिया, सी वन को सी थ्री पर लिख दिया, केवल माइनस का साइन हो गया, ठीक है। और यहां से plus x into y into z into p, और इसके बाद इसको तो कुछ करना नहीं है, one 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 x y z, और यहां से x square y square z square ज्यों का त्यों रखना है, ठीक। चलिए आगे बढ़ो बच्चों। यहां से एक और बात दिखाई दी भाई, अगर यहां से इस इस कॉलम को यहां और इस कॉलम को यहां कर दें, बिल्कुल एकदम सिमिलर हो जाएगा। इस सारणी को और इस सारणी को सिमिलर बनाना है ना, तो हमें क्या करना है, इस सी थ्री को सी टू पर लिख दें, सी टू को सी थ्री पर लिख दें, बिल्कुल एकदम सिमिलर हो जाएगा। तो यहां से हम फिर बदल देते हैं, सी टू और सी थ्री को फिर से बदल देते हैं, ठीक है। तो यहां पर लिख देते हैं, देखो जैसे ही बदलोगे तो ये माइनस माइनस फिर प्लस हो जाएगा, फिर साइन बदल जाएगा ना, प्लस कर दें तो यहां पर जो एक्स वाई जेड है वो यहां हो जाएगा और यहां वाला यहां हो जाएगा। वन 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 जो लिखा है सी वन पर उसको ज्यों का त्यों, यहां पर हो जाएगा एक्स वाई जेड, यहां पर x square y square z square हो जाएगा, इसको प्लस और ये आपका p into x y z ये ज्यों का त्यों, और यहां पर वन वन वन, यहां पर एक्स वाई जेड और यहां पर x square y square z square हम ज्यों का त्यों रखेंगे। क्लियर बच्चों, मिलान करो, दोनों बिल्कुल एकदम सिमिलर हो गए, एकदम सिमिलर। यहां से ये और ये सिमिलर है तो बच्चों यहां से कॉमन ले लेते हैं, बस इतना करने के लिए तो हमने सब कुछ किया है। दोनों सारणिक कॉमन दिखाई दे रहे कि नहीं दे रहे ना, तो यहां से हम कॉमन ले लेते हैं वन वन वन, यहां पर है एक्स वाई जेड और यहां पर है x square y square z square, इतना कॉमन मिल जाएगा, ठीक है। और कॉमन मिलते ही यहां क्या बचेगा, यहां पर देखो एक बचेगा बच्चों, ये कॉमन में पूरा चला जाएगा, एक बचेगा, प्लस यहां पी एक्स वाई जेड बचेगा, ये कॉमन में, ठीक है। तो यहां पर लिखना है one plus p into x y z लिखना है, ठीक, करेक्ट है बच्चों इतनी बात। चलिए अगर इतनी बात ठीक है तो अब थोड़ा और आगे बढ़ाओ।
अब थोड़ा और आगे बढ़ाओ बच्चों, देखो एक गुणनखंड मिल गया यहाँ पर, है ना, एक गुणनखंड मिल गया। इसको आप चाहो तो पहले लिख सकते हो one plus one plus P into X into Y into Z, एक गुणनखंड हमें मिल गया। अब इसके बाद हमने जैसा कि बताया कि सारणिक को प्रसार करने से पहले हम इसमें ज्यादा से ज्यादा जीरो बनाने की कोशिश करते हैं। तो अभी अब जीरो हो जाए, इसके लिए क्या करते हैं, यहाँ आर वन को बदल के लिख दो, आर वन में से are to घटा दें, और are to को बदल के लिख दें, are to में से आर थ्री घटा दें, दो एलिमेंट्स जीरो हो जाएंगे। बिल्कुल एकदम सही है। तो यहाँ लिख देते हैं बच्चों क्या क्या करना है, आर वन को बदलें इस प्रकार से कि आर वन में से are to घटाएं, और are to को बदलें इस प्रकार से कि are to में से आर थ्री घटा दें। ठीक, चलो कर देते हैं। देखो आर वन आपका ये, इसको बदल के लिखना है, वन में से वन घटाओगे जीरो, एक्स में से वाई घटाओगे तो यहाँ x minus y, x square में से वाई स्क्वायर घटाओगे तो x square minus y square लिखना है। ठीक है, चलिए बहुत अच्छी बात है। Are to को भी बदल के लिखो तो यहां से वन में से वन घटाओगे बच्चों जीरो, वाई में से जेड घटाओगे वाई माइनस जेड लिखना है। ठीक है, और ये वाई स्क्वायर में से जेड स्क्वायर घटाओगे तो यहां से y square minus z square लिखना है। वन जेड और जेड स्क्वायर इसको ज्यों का त्यों रखते हैं। करेक्ट है बच्चों इतनी बात। ठीक है, चलिए बहुत अच्छे। बराबर में लिखना है one plus P into X into Y into Z. इसके बाद देखो बच्चों यहां से इस पहली वाली रो से x माइनस वाई कॉमन है, दूसरी वाली रो से y माइनस जेड कॉमन है, तो इतना कॉमन ले लेते हैं। ठीक है, जो कॉमन लिया है ना उसको लिखो भाई, यहां पर लिख देते हैं आर वन से x माइनस वाई तथा are to से are to से y माइनस जेड कॉमन लिया है हमने, तो लिख दें कॉमन लेने पर। ठीक है, तो चलो बच्चों कॉमन ले लेते हैं, बिल्कुल एकदम आसान से। कॉमन लेने के बाद अब बचा गया कितना बचा है बच्चों जीरो, यहां से x माइनस वाई कॉमन चला गया वन, यहां से x माइनस वाई कॉमन चला गया तो x प्लस वाई बचेगा, है ना। वर्गांतर से यहां गुणनखंड कर लिए ना, तो x माइनस वाई कॉमन में आ गया, x प्लस वाई बचा वहीं छोड़ दिया। इसको भी वैसे ही करो, देखो यहां से y माइनस जेड कॉमन तो ये तो जीरो रहेगा, यहां से कॉमन चला जाएगा तो वन बचेगा, यहां से y माइनस जेड कॉमन चला जाएगा तो y प्लस जेड बचेगा। ठीक है बच्चों, बिल्कुल ठीक है। इसको वन जेड और जेड स्क्वायर ज्यों का त्यों लिख दें। ठीक है, अब यहां देखो सी वन पर दो एलिमेंट जीरो हैं, बस सी वन के सापेक्ष प्रसार कर दो, समझो काम खत्म। तो बच्चों क्या करना है, यहां लिखना है सी वन के सापेक्ष प्रसार करने पर। ठीक है, यहां लिखेंगे सी वन के सापेक्ष प्रसार करने पर।
सापेक्ष प्रसार करने पर, ठीक है, यहाँ लिख देते हैं प्रसार करके। तो इस प्रकार से देखो ये क्या क्या बचेगा, यहाँ पर लिखेंगे आप one plus P into X into Y into Z, और इसके बाद में यहाँ पर लिखना है देखो एक्स माइनस वाई, यहाँ लिखना है वाई माइनस जेड, यहाँ पर क्या लिखना है वाई माइनस जेड, और यहाँ से प्रसार करके लिखना है, ठीक है। यहाँ पहला भी अब है जीरो, फिर माइनस दूसरा भी जीरो है, प्लस तीसरा आपका एक है, और इसको और इसको कैंसिल करें तो एक का गुणा करेंगे वाई प्लस जेड में, माइनस का चिन्ह लगाओ, और इसके बाद में यहाँ से देखो एक का इसमें गुणा, तो ये x माइनस वाई हो जाएगा, ठीक है। ये है one plus P into X into Y into Z, और इसके बाद यहाँ पर x माइनस वाई, यहाँ y माइनस जेड, और यहाँ से हमें क्या मिलेगा बच्चों, x x कैंसिल, ये y से y कैंसिल हो रहा है तो z माइनस एक्स मिलेगा। आप देख सकते हो यही आपका आर एच एस है, ठीक है बच्चों, ये आपका आर एच एस है, करेक्ट है बच्चों, एकदम ठीक है, किसी को कोई डाउट नहीं। आगे बढ़ें तो यहाँ से हम बस यही इतनी बात याद रखना है कि ये जो आर एच एस हमें सिद्ध करना है, इसमें हम इसके तरफ जब चलेंगे तो बस ये मिलाना है कि भाई हमें ये गुणनखंड कैसे मिलेगा, ये कैसे मिलेगा, ये कैसे। तो जैसे जैसे यहाँ पर मिलता जाए बस वैसे ही हमें करना है, किसी में घटाना है, किसी में जोड़ना है, जोड़ना घटाना बस इसी के अनुसार है कि ये हमें मिलना चाहिए, ठीक है। तो बच्चों ठीक है, आगे बढ़ें, चलो इसको नोट करें। क्वेश्चन नंबर बारहवां है ये, आते हैं क्वेश्चन नंबर तेरहवें पर। चलिए रफ कर लेते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर तेरहवां देखो बच्चों, आपको पता होना चाहिए कि भाई जो रिवीजन है ना, रिवीजन मतलब प्रैक्टिस जरूर करना है। ऐसा नहीं है कि पीछे पीछे वीडियो जो आप देख रहे हो उनका आप प्रैक्टिस जरूर करना है। ऐसा नहीं है कि एक बार देख लिया तैयार हो गया बस ठीक है बच्चों, कभी ऐसा होता नहीं है। कभी ऐसा नहीं होता है कि एक बार तैयार का मतलब तैयार समझो, ऐसा नहीं होता। आप ऐसे समझो, एक मोटी सी बात है, कभी आप अपने घर पे चाकू बहुत अच्छी धार लगा के रख दो, बहुत अच्छी धार लगा के रख दो, क्या वो हमेशा अगर उसका यूज ना किया जाए तो उसमें क्या होता है, जंग लग जाती है, है ना, वो उतना अच्छा तेज नहीं रहता यदि उसको यूज ना किया जाए। तो बच्चों यूज तो करना ही करना है। इसी प्रकार आपको भी अपनी पढ़ाई पर उसी प्रकार यूज करना है जैसे हमने बताया चाकू पर धार लगी हुई चाकू जंग लग जाती है, तो आपकी पढ़ाई पर भी जंग लग जाएगी अगर आप उसको रिपीट नहीं करोगे। तो रिवाइज बच्चों बहुत जरूरी है। हर वीडियो जो आपने पीछे देखा है ना, उसको कभी फुर्सत मिले दोबारा से उसको रिवीजन जरूर कर लें, एक बार देखते रहें और अच्छे से कंप्लीट करते रहें, नोट्स भी बनाते रहें, ठीक है बच्चों। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा है, क्वेश्चन नंबर हमारा है ये तेरहवां। देखो बच्चों तेरहवां प्रश्न क्या है भाई, ये है तेरहवां प्रश्न, कहता है भाई यहां से इस प्रकार से दिया गया है, इसमें भी सिद्ध करना है। ये है आपका थ्री ए माइनस में बी प्लस में ए और इसके बाद में माइनस का बी प्लस ए और इसके बाद में तीसरी वाली कॉलम पर ये तीसरी वाली यहां पर है माइनस सी प्लस ए, ठीक है, तीन A minus B plus A minus C plus A, बिल्कुल ठीक है। दूसरी वाले कॉलम पर देखो माइनस में ए प्लस बी और ये लिखा है तीन बी और यहां पर है माइनस सी प्लस बी, ठीक है। यहां पर तीसरी वाली कॉलम पर है माइनस ए प्लस सी और यहां पर है आपके पास माइनस में बी प्लस में सी और यहां पर है तीन सी। इसका हमें सिद्ध करके क्या दिखाना है, हमें सिद्ध करके दिखाना है तीन A plus B plus C और इंटू में A into B plus B into C plus C into A, ये हमें बच्चों प्रूव करके दिखाना है, ठीक है। जैसा कि अभी हमने बताया कि आपको यहां पर जो आर एच एस जो हमें सिद्ध करके दे, देना है, बस वो हमें यहां से कुछ ऐसा ऑपरेशन करें कि भाई यहां पर ये मिल जाए, ये गुणनखंड ये गुणनखंड हमें ले आना है। बच्चों कुछ बताओ क्या कर रहे हैं बच्चों, यहां से समझो, ये आपका है सी वन, ये है सी टू, ये है सी थ्री। अगर तीनों को जोड़ के यहां लिख दो, ध्यान से समझो, तीनों को जोड़ के यहां लिख दें तो निश्चित रूप से आपको A plus B plus C मिलेगा। देखो माइनस में ए है, माइनस में ए है, माइनस का दो ए हो गया, ये तीन ए प्लस का है, तीन ए में से दो ए घट जाएगा, एक ए बचेगा, प्लस का बी है, प्लस का सी है, तो तीनों को जब जोड़ोगे तो A plus B plus C मिलेगा। वैसे ही इनको भी जोड़ो, देखो जोड़ के दिखा देते हैं। क्या करना है बच्चों, पहला काम तो ये है हमें एल एच एस लेना है, ठीक है, और एल एच एस पूरी लिख ली जाती है। जहां पर है थ्री ए माइनस में B plus A, sorry minus में ए प्लस बी, क्या है माइनस का ए प्लस बी और ये आपका माइनस में ए प्लस में C, minus B plus A यहाँ पर है थ्री बी, ये है माइनस बी प्लस सी और यहाँ पर माइनस में C plus A minus C plus B और थ्री सी, ये हमने लिख लिया, ठीक है, ये हमारा दिया गया सारणिक है। इसके बाद में यहाँ पर हमने ऑपरेशन क्या बताया, क्या करना है, सी वन को बदल के लिखना है, सी वन में सी टू और सी थ्री को जोड़ के। तो यहां से बच्चों हमें क्या मिल जाएगा, देखो ध्यान से समझना है क्या मिल जाएगा। यहां से सी वन पर हमें लिखना है, तीनों को जोड़ के लिखना है, तो बताया कि भाई A plus B plus C ये तो मिलेगा, बिल्कुल पक्की बात है। माइनस का ए माइनस का ए माइनस का हो गया दो ए, तीन ए में से दो ए चला जाएगा, एक ए बचेगा, प्लस में बी है प्लस का सी है, बिल्कुल ठीक। ऐसे ही यहां देखो प्लस में ए है, और यहां से देखो b माइनस का b माइनस का जोड़ के माइनस का दो बी, तीन बी में से दो बी घट जाएगा तो प्लस का एक बी और प्लस ये आपका सी। बिल्कुल ठीक है, इनको तीनों को जोड़ोगे तो a plus B plus C ही मिलेगा। ठीक है बच्चों, क्लियर बात है। इसके बाद में इनको तो ज्यों का त्यों लिखना है, इस पर तो कुछ किया ही नहीं है, तो ज्यों का त्यों लिखोगे माइनस ए प्लस बी तीन B minus C plus B, और इसको भी हमें ज्यों का त्यों माइनस का ए प्लस सी लिखोगे, माइनस में बी प्लस सी लिखोगे और थ्री सी लिखना है, करेक्ट है। इसके बाद बच्चों यहां से कॉमन दिखाई दे रहा है भाई, सी वन से हमें कॉमन लेना है, A plus B plus C common लेने पर क्या लिख दें बच्चों, कॉमन लेने पर यहां से हम कॉमन ले लेते हैं। ठीक है, तो बच्चों जैसे ही हम कॉमन लेंगे तो यहां से A plus B plus C ये कॉमन आ जाएगा। अब बचेगा वो यहां लिख देते हैं, देखो बचेगा वन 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 और यहां पर बचेगा माइनस में ए प्लस बी, यहाँ थ्री बी, यहाँ पर माइनस सी प्लस बी और यहाँ पर माइनस में ए प्लस सी, माइनस में बी प्लस सी और यहाँ पर थ्री सी। ठीक है, अब बच्चों यहाँ से देखो इनको हम जीरो कर सकते हैं, हमने बताया अभी अब पहला काम तो यही है ना, अभी अब हम जीरो ज्यादा से ज्यादा बना लें, फिर इसका हम प्रसार बाद में करते हैं। तो यहाँ से बच्चों कर देते हैं बिल्कुल एकदम आसान सा काम। क्या करना है देखो सी सी वन नहीं आर वन पर है ना, इस आर वन पर इस आर वन में से are to को घटाओ तो ये वन में से वन घटेगा जीरो हो जाएगा, are to में से आर थ्री घटाओ तो वन में से वन घटेगा जीरो हो जाएगा। तो बस यही लिखना है, देखो आर वन को बदल के लिखें R one minus R two और are to को भी बदल के लिखें R two minus R three. Clear है। चलिए तो यहां से A plus B plus C ज्यों का त्यों लिखना है बच्चों। यहां पर आर वन में से are to घटाएं, वन में से वन घटाएंगे zero, minus A plus B और इसमें से घटाना कितना है, घटाना है माइनस का तीन बी। तो बच्चों यहां पर माइनस ए माइनस का दो बी बचेगा, कितना, माइनस का ए माइनस में दो बी बचेगा। ठीक है, और इसी प्रकार बिल्कुल यहां देखो माइनस में ए प्लस सी है, ये यहां पर घटाना कितना है, घटाना ये है, तो माइनस का बी प्लस सी ये घटाना है बच्चों। जब घटाओगे तो माइनस का ए प्लस सी माइनस से गुणा करोगे तो प्लस का बी माइनस का सी, सी और सी कैंसिल हो जाएगा, तो माइनस ए प्लस बी क्या लिखना है, माइनस में ए प्लस बी लिखना है। ठीक है बच्चों, इतनी बात ठीक है। अब इसी प्रकार यहाँ are to को भी बदल के लिखना है, are to में से आर थ्री घटाना है, वन में से वन घटाओगे जीरो, थ्री बी और यहां से घटाना कितना है, माइनस का माइनस का सी प्लस बी, क्या क्या घटाना है, माइनस सी प्लस बी घटाना है, तो माइ ये तीन बी माइनस माइनस प्लस का सी माइनस का बी, मतलब दो बी बचेगा प्लस में सी, क्या लिखना है, दो बी प्लस सी लिखना है। ठीक है, तीन है ना, एक बी घट जाएगा, दो बी प्लस सी, ठीक है। इसके बाद यही काम यहाँ करना है, माइनस का बी प्लस सी है और घटाना कितना है, माइनस में तीन सी घटाना है, तो अब यहाँ पर माइनस बी माइनस में तीन सी के जगह माइनस का दो सी लिख दें, एक सी प्लस का है, माइनस का तीन सी है, माइनस में दो सी बचेगा, तो यहाँ लिखना है माइनस में बी और माइनस में दो सी लिख देना है, ठीक है बच्चों। इसके बाद यहाँ पर जो तीसरी वाली रो है उसको ज्यों का त्यों रखना है, वन और माइनस में सी प्लस में बी, माइनस का सी प्लस बी ज्यों का त्यों, और थ्री सी इसको भी हमें ज्यों का त्यों रखना है, करेक्ट है बच्चों। अब इसका प्रसार कर लेते हैं भाई, दो तो जीरो हो गए, बहुत हैं, पर्याप्त है एकदम। यहां पर लिखना है सी वन के सापेक्ष प्रसार करने पर, ठीक है, सी वन के सापेक्ष प्रसार करने पर तो बच्चों क्या मिलेगा, यहां देखिए ये हो जाएगा a plus B plus C हमारा ज्यों का त्यों, इसको कुछ भी नहीं करना है, और यहां पर इसका अब प्रसार समझो, ये जीरो है, दूसरा अब या माइनस का होता है ये भी जीरो है, तीसरा अब या प्लस का होता है ये एक है, तो इसको और इसको कैंसिल कर दो, यहाँ पर गुणा कर लेते हैं, यहाँ पर काय का कायम करना है, इसका इसमें गुणा, फिर माइनस का चिन्ह लगाएं, इसका इसमें गुणा, तो गुणा करना है माइनस का ए माइनस दो बी का गुणा करना है माइनस बी माइनस का दो सी, देखो यहां से इसका इसमें गुणा करना, ठीक है, इसका इसमें हो गया, फिर इसके बाद माइनस का चिन्ह लगा और इसका यहां करना है, तो दो बी प्लस सी क्या है, दो बी प्लस सी और गुणा का से करना है, माइनस ए प्लस बी से गुणा करना है, माइनस ए प्लस बी, ठीक है, माइनस का ए और प्लस में बी। चलिए बहुत अच्छी बात है बच्चों, गुणा करके यहां से हमें आंसर मिलने वाला है। देखो A plus B plus C ज्यों का त्यों, और इसके बाद यहां पर देखो इन दोनों का गुणा करो बच्चों, यहां पर भी सारे दोनों पद माइनस के हैं, यहां पर भी दोनों पद माइनस के हैं, तो जब माइनस माइनस से गुणा करोगे तो सारे पद प्लस के हो जाएंगे, ऐसे मानो, ठीक है। आप केवल गुणा करते जाओ, सारे प्लस के लिख दो, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं। देखो ए का बी में गुणा ए इंटू बी, ठीक है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, बस ए का गुणा यहां करना है, ये भी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो दो ए सी लिखना है। यहां पर देखो बी का गुणा माइनस दो, माइनस दो बी है, माइनस बी में गुणा करोगे माइनस माइनस प्लस और दो इंटू बी का स्क्वायर लिख दें, बिल्कुल ठीक। यहां पर माइनस माइनस प्लस दो का दो में गुणा चार बी इंटू सी लिखें, ये भी ठीक है। यहां पर माइनस का चिन्ह है बच्चों, यहां आपस में पहले गुणा करेंगे फिर इसके बाद माइनस का भी गुणा करेंगे। दो बी का गुणा माइनस ए में करना है तो माइनस का दो ए बी प्लस में दो इंटू बी का स्क्वायर माइनस में सी का ए में गुणा सी ए और प्लस में बी का सी में गुणा बी सी लिखना है, ठीक है। इसके बाद और देखो अब A plus B plus C और यहां देखिए ए बी बिल्कुल ठीक है, प्लस में यहां पर टू ए सी ज्यों का त्यों सब लिख दो, सब ज्यों का त्यों लिख दो, प्लस में चार बी सी माइनस, अब अंदर गुणा करोगी तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और दो ए बी लिखना है, माइनस में दो बी स्क्वायर लिखना है, प्लस में सी इंटू ए लिखना है, माइनस में बी सी लिखना है, ठीक, करेक्ट। बस यहां से इनका हिसाब किताब कर लो भाई, बिल्कुल एकदम हिसाब किताब करते ही आंसर आएगा। पहला काम तो बच्चों ए बी से हिसाब करना है। यहां से देखिए ये आपका दो ए बी है, एक ए बी ये है, तो बच्चों तीन ए बी हो जाएगा ये, ठीक है, ए बी का हिसाब हो गया। अब बी सी का हिसाब तो समझो, बी सी का हिसाब करें इससे पहले एक बात और दिखाई दे रही बच्चों, बी स्क्वायर वाला पद कैंसिल, दो बी स्क्वायर प्लस का है, ये दो बी स्क्वायर माइनस का है, ये कैंसिल कर लें, ठीक है। अब बीसी वाले पद की बात करो, चार बीसी प्लस का है, एक बीसी घट जाएगा तो प्लस का हमें तीन बीसी मिलेगा, ठीक है। इसके बाद एसी वाले पद की बात करो, दो एसी है प्लस का, एक एसी है प्लस का, मतलब तीन एसी, या एसी कहें या सीए कहें एक ही बात है, ठीक है बच्चों, क्लियर बात हो गई। अब तीन तीन तीन, तीनों जगह से यहां से तीन कॉमन है तो भाई तीन भी कॉमन ले लेते हैं, A plus B plus C ये ज्यों का त्यों बचेगा A B plus B C plus C A, ये हमें मिल जाएगा, ठीक है। यही बच्चों आर एच एस है, ध्यान से समझो, यही आर एच एस है, ठीक है। देख रहे हो ना, क्लियर है, किसी को कोई डाउट नहीं। बड़े आराम से हमने बताया कि आप बिल्कुल आराम से तसल्ली से सारे काम करोगे। यहां पर माइनस प्लस और वगैरह ये सारी चीजें जो बीजगणित की चीजें हैं बच्चों, उनको ज्यादा ध्यान से आराम से समझना है बस। फिर आराम से जब काम करोगे तो किसी प्रकार की कोई जल्दबाजी नहीं करनी है, आराम से आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। चलिए ये हो गया क्वेश्चन नंबर तेरहवां, जल्दी से नोट करें बच्चों। क्वेश्चन नंबर चौदहवें पर आ जाओ। यहां पर क्वेश्चन नंबर चौदहवें में देखो क्या कहता है भाई, इसको भी रब कर लेते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर चौदहवां देखो, देखिए चौदहवां बच्चों यहां पर जो प्रश्न है वो कुछ इस प्रकार से है भाई कि कहता है कि सारणिक है वन और टू थ्री और दूसरी वाली कॉलम पर है वन प्लस पी और थ्री प्लस टू पी और यहाँ पर है सिक्स प्लस थ्री पी। तीसरी वाली कॉलम में है one plus P plus Q, क्या है one plus one plus P plus Q और यहाँ पर है four plus three P plus two Q और यहाँ से हमें दस प्लस छः पी और प्लस तीन क्यू, ठीक है। यहाँ पर इतना दिया गया है, बराबर में आंसर हमें इसमें एक प्रूव करके दिखाना है, ठीक है। क्या प्रूव करना है, एक। चलिए बहुत समझो बात ध्यान से बच्चों, अब हमें कैसे एक ले आना है। यहाँ पर भी काम तो देखो वो स्टार्टिंग वाला तो वही है भाई कि एल एच एस लेना है और आर एच एस की तरफ बढ़ना है। तो एल एच एस हमारे पास है यहाँ पर one two three, one plus P, यहाँ पर थ्री प्लस टू पी, यहाँ पर है सिक्स प्लस थ्री पी, और ये लिखा हुआ है one plus P plus Q, four plus three P plus two Q, और ये है आपके पास ten plus six P plus three Q. ये हमारा एल एच एस हो गया, ठीक है। आगे देखो बच्चों, यहाँ से आप आगे जब बढ़ोगे तो थोड़ा ध्यान से समझना है। देखो ध्यान दें, यहाँ पर ये एक है, इसको हमें हमने बताया कि सबसे पहला काम तो ये है कि हमें ज्यादा से ज्यादा जीरो मिल जाए। यहाँ तो बच्चों एक ले आना ना, एक ले आना है बस। अगर प्रसार करोगे एक यहां से भी एक आ जाएगा, अगर हम डायरेक्ट प्रसार कर दें एक मिलेगा, बिल्कुल सही बात है। लेकिन अगर हम गुणधर्मों का प्रयोग कर लेंगे तो उसको सरलतम रूप से उसका हल मिल जाएगा और छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो यहां से पहले हमें इसके प्रगुण पर ध्यान देना है, प्रगुण लगाना है और फिर इसके बाद हमें प्रसार करके आंसर एक मिल जाएगा, ठीक है। तो बच्चों वही बात बताई कि पहले प्रगुण इस प्रकार से लगाओ कि ज्यादा से ज्यादा एलिमेंट्स इसके जीरो हो जाएं। तो यहां से एक काम करते हैं, इसको जीरो कर लेते हैं। कैसे, R2 को बदलें और इस प्रकार से बदलें कि R2 में से 2R1 घटा दें। यहां पर दो का गुणा करते जाओ, दो का जैसे गुणा करोगे तो एक दूनी दो, दो में से दो घटाओगे जीरो हो जाएगा। बिल्कुल ठीक इसी प्रकार R3 को भी बदलो, R3 में से 3R1 घटा दें। यहां पर R1 है, इसमें तीन का मल्टीप्लाई करो और तीन में से तीन घटाओगे ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। कर लेते हैं, देखो यहां से बिल्कुल सिमिलर समझो बात, R1 को कुछ नहीं किया गया है, वन, वन प्लस पी और ये आपका one plus P plus Q, इसको ज्यों का त्यों, ठीक है। यहां पर क्या करना है, दो में से यहां दो से गुणा करोगे दो बन जाएगा, दो में से दो घटाओगे जीरो। यहां दो से गुणा करोगे तो ये हमारे पास क्या बनेगा, देखो दो प्लस दो पी, इसमें से घटाओ, देखो तीन प्लस दो पी है, ये तीन प्लस दो पी है, घटाना कितना है, दो का गुणा करके घटाना है, तो बस यहां से दो का गुणा करोगे तो दो प्लस दो पी हो जाएगा। घटाओगे बच्चों तीन में से दो घटाओ एक बचेगा, क्या बचेगा यहां पर एक, और यहां पर दो पी और दो पी ये कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि यहां पर माइनस का चिन्ह हो जाएगा, जब ब्रैकेट खोलोगे ये माइनस का, ये माइनस का और ये प्लस का, ठीक है, तो केवल एक बचेगा।
ठीक है। और बिल्कुल ठीक इसी प्रकार से आपको यहां से इसमें से इसको घटाना है, दो से गुणा करके घटाना है। काई में से क्या करना है बच्चों, चार, ये क्या लिखा है देखो ध्यान दें, ये है आपके पास चार प्लस तीन पी प्लस दो क्यू, घटाना कितना है, इसमें दो का गुणा करके घटाना है, तो दो का गुणा करोगे दो प्लस में दो पी प्लस में दो क्यू, ठीक है, दो का गुणा करके हमें घटाना है। बस यहां से देखो चार है, चार में से दो घटाओगे दो मिलेगा। यहां पर तीन पी है, तीन पी में से दो पी घटेगा तो प्लस का एक पी मिलेगा, दो क्यू में से दो क्यू घटेगा, खेल खत्म। दो प्लस पी लिखना है, क्या लिखना है, दो प्लस पी। अब तीसरी वाली रो को बदल के लिख दो, यहां पर जो तीसरी रो है उसमें क्या करना है, इसमें से घटाना कितना है, इसमें से तीन का गुणा करते जाओ घटाते जाओ, ये है तीन, यहां तीन का गुणा करोगे तीन में से तीन घटाओगे जीरो, ठीक है, बिल्कुल ठीक। ऐसे यहां करना है, तीन का गुणा करो और घटाना का में से है छह प्लस तीन पी, छह प्लस तीन पी में से घटाना कितना है, इसमें तीन का गुणा करोगे तो ये हो जाएगा तीन प्लस तीन पी, घटा दें छह में से तीन घटेगा तीन बचेगा, तीन पी में से तीन पी पूरा घट के शून्य हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में यहां पर आओ, यहां पर भी बिल्कुल वैसे ही करना है, ये आर थ्री को बदलना है तो इसमें से इसको घटाना है, इसमें से सॉरी इसमें से इसमें तीन का गुणा करके घटाना है। ये हमारे पास है दस प्लस छह पी प्लस तीन क्यू, घटाना कितना है, इसमें से तीन का गुणा करो तो तीन प्लस तीन पी प्लस तीन क्यू, तीन का गुणा करोगे इसमें तीन का इसमें तीन का इसमें और घटा दें, ठीक है। तो तीन का गुणा तीनों में करके घटा देंगे। देखो यहां पर दस है, तीन घटाओ सात मिलेगा, छह पी तीन पी घट जाएगा तो यहां से तीन पी मिलेगा, तीन क्यू में से तीन क्यू पूरा खेल खत्म। तो यहां लिखेंगे सात प्लस तीन पी लिखना है, ठीक है बच्चों, इतनी बात समझ में आई, यहां तक किसी को कोई डाउट? ठीक है, चलिए अगर इतनी बात बच्चों सही है तो अब मेरे ख्याल से सीधा प्रसार कर देते हैं, आगे बढ़ो ही नहीं। हमें भाई दो एलिमेंट्स जीरो भी मिल गए। अब यहां पर सी वन के सापेक्ष हम प्रसार कर देंगे, आंसर बिल्कुल एकदम बिल्कुल एकदम बढ़िया सा आंसर आएगा। सी वन के सापेक्ष क्या करोगे, सी वन के सापेक्ष प्रसार करने पर, ठीक है, प्रसार करने पर तो बच्चों यहां सी वन के सापेक्ष जब प्रसार करोगे तो हमें लिखना है एक, और ये और ये कैंसिल करना है, इसका गुणा इसमें माइनस इसका गुणा इसमें, इतना ही तो करना है। यहाँ एक का गुणा करना है काई में, सात प्लस तीन पी में गुणा करना है, फिर माइनस का चिन्ह लगाओ, तीन का गुणा यहाँ करना है, तीन दूनी छह प्लस तीन एकम तीन, माइनस करोगे तो चिन्ह बदल जाएगा, तो तीन दूनी छह माइनस का तीन पी लिखना है, करेक्ट बच्चों। इसके बाद देखो ये आपका दूसरा एलिमेंट ये जीरो है, तीसरा एलिमेंट भी जीरो है, तो इसमें कुछ भी नहीं मिलेगा, ज्यों का त्यों जीरो मिलेगा, ठीक है। तो यहां से बच्चों सात में से छह घटाओ एक मिलेगा, तीन पी में से तीन पी घट जाएगा, मतलब जीरो हो जाएगा।
एक हमारा आंसर आना चाहिए जो कि हमारा आर एच एस है। ठीक है, ये आर एच एस है। क्लियर बच्चों? तो एक एकदम एक सीधी सीधी बात है, हमें यहां पर जब कभी सारणिक मिलता है तो उसमें हमें उद्देश्य हमारा ये होता है कि ज्यादा से ज्यादा एलिमेंट्स उसके शून्य हो जाएं, इस प्रकार से हम ऑपरेशन करते हैं। ठीक है, तो यहां पर हमने दो जीरो बना लिए, दो अवयव ये आपके शून्य बन गए, फिर हमने सी वन के सापेक्ष का प्रसार करके इसका आंसर निकाल लिया। ठीक है बच्चों, नोट करें जल्दी से। इसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रहवें पर, आते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रहवें पर। ठीक है, इसको भी रब कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर आते हैं। देखो ये है हमारे पास क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां, और यहां पर सारणिक इस प्रकार से देखो दिया गया है। ये है साइन अल्फा और साइन बीटा और साइन गामा, ये आपकी पहली वाली कॉलम हो गई। ठीक है, और दूसरी वाली कॉलम पर है कॉस अल्फा, कॉस बीटा और कॉस गामा, ये दूसरी वाली आपकी कॉलम हो गई। तीसरी वाली कॉलम है कॉस अल्फा प्लस डेल्टा, क्या है कॉस अल्फा प्लस डेल्टा, और यहां पर cos beta plus delta, beta plus delta, ठीक है, यहां पर बीटा प्लस डेल्टा, और यहां पर है कॉस गामा प्लस डेल्टा। ठीक है, और हमें इसका आंसर बच्चों जीरो ले आना है। कितनी सरल बात है भाई, जीरो ले आना तो बहुत सरल बात होती है ना, जीरो ले आना तो बहुत सरल बात होती। कैसे करना है देखो, जीरो ले आने के लिए बच्चों ऑपरेशन समझो, दो हमने बातें बताई आपको कि दो प्रगुण बताए कि अगर ऐसा हो कि कोई दो रो बराबर हो जाएं किसी सारणिक की, कोई दो रो बराबर हो जाए सारणिक का मान शून्य हो जाता है, कोई दो कॉलम बराबर हो जाए सारणिक का मान जीरो हो जाता है। और तीसरी बात और कि अगर ऐसा हो कि किसी भी पंक्ति अथवा किसी स्तंभ के प्रत्येक अवयव शून्य हो जाए तो भी सारणिक का मान जीरो हो जाता है। मतलब यहां पर जैसे कोई आपकी रो अथवा कोई कॉलम, कोई कॉलम के सारे एलिमेंट जीरो हो जाए अथवा किसी रो के कोई एलिमेंट सारे एलिमेंट जीरो हो जाए तो अभी हम लिख देते हैं सारणिक का मान जीरो होता है। ये भी हमारा प्रगुण है। तो बस इन दोनों प्रगुणों में से कुछ ना कुछ यहां पर जरूर लागू होगा, तभी सारणिक का मान जीरो हो सकता है। ठीक है, चलो समझो बात। पहला काम तो बच्चों एल एच एस लिखेंगे, और एल एच एस इस प्रकार से लिखा है कि sine alpha sine beta, sine alpha sine beta sine gamma लिखा है। ठीक है, इसके बाद यहां पर इसको भी ज्यों का त्यों लिख देते हैं, ये कॉस अल्फा कॉस बीटा और यहां पर कॉस गामा लिखा है। ठीक है, इसके बाद यहां पर एक काम कर लेते हैं सीधा डायरेक्ट कि भाई कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला लगा के यहां इसका प्रसार कर लेते हैं। इसको अगर ए माना जाए, इसको बी माना जाए, तो कॉस अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या हो जाएगा बच्चों, कॉस अल्फा कॉस डेल्टा, ठीक है, cos A cos B minus sine A sine B, मतलब sine alpha into sine delta आपको यहां ऐसे लिखना है, ठीक है, बिल्कुल ठीक। इसी प्रकार इसको भी बदलो, इसको भी हम लिख सकते हैं कॉस बीटा कॉस डेल्टा और minus sine beta sine delta आप यहां भी लिख सकते हो, ठीक है। इसके बाद इसको भी बदलें तो यहां लिखना है cos gamma cos delta minus यहां लिखना है साइन गामा साइन डेल्टा लिखना है, ठीक है बच्चों, इतनी बात समझ में आई, ठीक है। अब इसका आंसर हमें जीरो ले आना है। देखो हम क्या कर रहे हैं बच्चों, जीरो आ जाए, थोड़ा ध्यान से समझो, ध्यान से समझो। ये आपका साइन अल्फा है, इसमें बच्चों यहां पर देखो ये साइन अल्फा है ना, इसमें साइन डेल्टा से गुणा कर दो, इसमें साइन डेल्टा से गुणा कर दें, इसमें कॉस डेल्टा से गुणा कर दें। देखो यहां पर इस प्रकार लिख दें बच्चों, ध्यान से समझना है, बहुत ध्यान से। क्या करना है, सी थ्री पर आप लिखें, सी थ्री को बदल के लिखें। किस प्रकार से बदलें कि सी थ्री में जोड़ दें, क्या जोड़ दें, सी थ्री है उसमें हम जोड़ दें अगर इस प्रकार से कि सी वन के साथ साइन अल्फा का गुणा करें, सी वन के साथ काय का गुणा करें, साइन अल्फा का, और प्लस सॉरी माइनस ये सी टू है, ये सी टू है, सी टू के साथ में हम कॉस कॉस डेल्टा से गुणा, कॉस अल्फा से गुणा कर दें, sorry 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 alpha तो है ना, डेल्टा से गुणा करें, तो साइन डेल्टा का यहां गुणा करें और कॉस डेल्टा का यहां गुणा करें। देखो एकदम सीधी बात हमें समझ में आ रही बच्चों, बिल्कुल एकदम सीधी बात हो गई, हमारी प्रॉब्लम सारी खत्म हो गई समझो। तो यहां पर इसको कुछ भी बदलना नहीं है, ज्यों का त्यों लिखना है, sine alpha sine beta sine gamma sine gamma. बहुत ध्यान से समझना बच्चों, अभी पूरी बात क्लियर होगी। यहां पर कॉस अल्फा कॉस बीटा और यहां पर हम लिखेंगे कॉस गामा, ठीक है, कॉस गामा लिखेंगे। इसके बाद बच्चों यहां पर क्या किया है, इसके साथ जोड़ा है हमने, क्या जोड़ा है, इसमें हमने गुणा किया है काई से, इसमें गुणा साइन डेल्टा से किया है, ठीक है, और इसमें हमने कॉस डेल्टा से गुणा किया है, तो इसको तो जोड़ा है और इसको हमने देखो यहां से घटाया है, ये माइनस का किया है, तभी तो इससे ये कटेगा। देखो पूरा करके दिखा देते, एक एक स्टेप करके दिखाएंगे। ये हमारा सी थ्री है, इसको हम लिखें कॉस अल्फा कॉस डेल्टा और minus sine alpha sine delta. पूरी बात ध्यान से समझना, ये तो हो गया सी थ्री, सी थ्री है ना, सी थ्री हो गया। इसमें हमें क्या करना है, प्लस, यहां से देखो प्लस सी थ्री में प्लस का निशान लगाओ, ये सी थ्री है, इसके साथ जोड़ना क्या है, सी वन के साथ साइन डेल्टा का गुणा करना है। ये सी वन है, इसमें साइन डेल्टा का गुणा करो, साइन अल्फा में साइन डेल्टा का गुणा, साइन अल्फा लिखा है इसमें साइन डेल्टा से गुणा कर दो। इसके बाद देखो माइनस का निशान है, यहाँ पर माइनस का निशान लगाओ। सी टू, सी टू मतलब साइन सी टू मतलब कॉस अल्फा, और कॉस अल्फा में हम काय का गुणा करें, कॉस डेल्टा का। तो यहाँ पर लिखना है कॉस अल्फा में गुणा कॉस डेल्टा से करेंगे, कॉस डेल्टा से। बच्चों यहाँ पर सारे देखो जोड़ घटा के क्या मिलता है, तो बच्चों यहाँ से सीधा देखो ये माइनस का, ये प्लस कैंसिल, और ये माइनस का है ये कैंसिल, तो बच्चों कुछ भी नहीं, मतलब शून्य बचेगा। बिल्कुल ठीक इसी प्रकार से यहाँ भी शून्य बचेगा, यहाँ भी शून्य बचेगा। इनको आप दोनों को खुद देखो, दो को बचेगा कि नहीं बचेगा, बड़े आराम से समझ में आ रहा भाई। यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें गुणा करना है साइन डेल्टा से, ठीक है। साइन डेल्टा से जैसे ही गुणा करोगे तो साइन बीटा साइन डेल्टा, देखो ये माइनस का है, यहाँ से ये प्लस का है, कैंसिल हो जाएगा, है ना। और इसमें यहाँ पर देखो कॉस डेल्टा से गुणा करना है, घटाना है इसमें से, तो ये माइनस का और ये प्लस का, ये इससे कैंसिल हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, बिल्कुल सिमिलर ऐसे, ठीक है। अब बच्चों यहां से देखो सी थ्री हमारा शून्य है, सी थ्री शून्य है, यहां पर आप लिख दें चूंकि सी थ्री बराबर है जीरो, इसलिए साढ़े का मान पूरे का जीरो लिख दें। कुछ भी नहीं करना है, सीधा आर एच एस, ना इसका प्रसार करना है ना कुछ, बस प्रॉपर्टी लगानी है कि अगर किसी भी सारणिक का कोई अब किसी भी सारणिक का कोई पंक्ति अथवा कोई स्तंभ के प्रत्येक अवयव ये शून्य होते हैं तो सारणिक का मान जीरो हो जाता है। तो यहां पर इस स्तंभ के सभी अवयव शून्य हैं, सी थ्री स्तंभ के सभी अवयव शून्य हैं, इसलिए सारणिक का मान जीरो है। करेक्ट है बच्चों, ये हो गया क्वेश्चन नंबर पांच। चलो क्वेश्चन नंबर पांच के बाद आगे बढ़ते हैं, देखो जल्दी से नोट करें। क्वेश्चन नंबर पांच के बाद, सॉरी पंद्रहवां के बाद आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सोलहवां पर। देखिए बच्चों यहां पर समीकरण निकायों को हल करना है, तो समीकरण निकाय को हल करना भी आप लोगों ने पिछली वाली एक्सरसाइज में बहुत अच्छे से सीख लिया है, ठीक है। यहाँ एक बार इसका फिर से रिवीजन हो जाएगा, थोड़ा ध्यान से समझो। यहाँ पर थोड़ा सा तो ये अलग है, कैसे अलग है कि भाई यहाँ पर रैखिक नहीं है। अभी हमने जो पीछे सवाल पढ़े हैं वो रैखिक समीकरण युग्म पढ़े हैं, लेकिन ये समीकरण निकाय रैखिक नहीं है, इसको हमें पहले रैखिक बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सोलहवां, ठीक है। सोलहवां है, इसमें लिखा है दो बटे में एक्स, दो बटे एक्स प्लस में तीन बटे में वाई, और यहाँ पर प्लस में दस बटे में लिखा है दस बटे में जेड, और बराबर में यहाँ है चार, ठीक है। ये पहला इक्वेशन है। दूसरा इक्वेशन है चार बटे में एक्स और माइनस में छह बटे में वाई और प्लस में पाँच बटे में जेड और यहाँ से बराबर में एक, ये आपका दूसरा इक्वेशन है। तीसरा इक्वेशन यहाँ दिया गया है छह बटे में एक्स और प्लस में नौ बटे में वाई और फिर इसके बाद माइनस का है बीस और बटे में है जेड और बराबर में दिया गया है दो। ये बच्चों तीन यहाँ पर समीकरण दिए गए हैं। तो समीकरण निकाय तो दिए गए हैं लेकिन आपके रैखिक समीकरण नहीं है। कैसे जाना भाई रैखिक नहीं है? रैखिक का मतलब एक्स वाई जेड जो चर होते हैं उन पर एक एक घात होनी चाहिए। यहां पर कितनी है बच्चों? माइनस एक है। क्यों? क्योंकि बटे में है, अगर ऊपर ले जाओगे तो माइनस की एक घात तो होगी। बटे में एक्स है, बटे में वाई है, बटे में जेड है, बस ऊपर ले जाओगे माइनस एक्स, वाई की भी माइनस एक घात हो जाएगी, जेड की भी माइनस एक घात हो जाएगी, इसलिए इसको हम रैखिक नहीं कहेंगे। पहला काम तो इसको रैखिक बनाना है, मतलब यहां से ऐसा मानना है कि एक बटे एक्स को हम यू मान लें, एक बटे वाई को हम वी मान लें और एक बटे जेड को अगर हम डब्लू मान लें तो बच्चों ये रैखिक बन जाएंगे। देखो ध्यान दें, यहां पर जो पहला समीकरण है, चलो इस पर नंबर डाल लेते हैं, एक नंबर, ये दो नंबर और ये आपका तीन नंबर, ठीक है। ये पहला समीकरण है, कुछ इस प्रकार से बदल के हो जाएगा। देखो बच्चों एक बटे एक्स, इसको हमने u मान लिया है तो दो यू हो जाएगा, कितना? दो u प्लस यहां देखो एक बटे बाई को हमने v मान लिया है तो तीन v हो जाएगा, तीन v हो जाएगा, और इसी प्रकार प्लस का दस ये w और बराबर में हमें चार लिखना है, ठीक। ये हमारा समीकरण बदल गया बिल्कुल ठीक। इसी प्रकार से दूसरा भी समीकरण हम यहां बदल के लिखेंगे तो चार कितना हो जाएगा, चार you minus छह वी और प्लस का पांच डब्लू, पांच डब्लू बराबर में एक ये हो जाएगा। तीसरा वाला समीकरण इस प्रकार से बदल जाएगा, यहां पर नंबर तीन लिखो और तीसरा कुछ इस प्रकार से बदल जाएगा कि छह यू और प्लस में नौ वी, छह you plus now we और माइनस का यहाँ बीस डब्लू और बराबर में यहाँ लिखेंगे दो, ठीक है। ये हमारा समीकरण निकाय। अब देखो रैखिक समीकरण निकाय बन गया, ठीक है। अब पुरानी बात बिल्कुल सिमिलर पुरानी तरीके से लगाना है, कुछ भी नया नहीं करना है। मतलब यहां से हम क्या करते हैं, यहां से जो चर हैं उनसे, चर से हम एक्स वाई जेड जैसे चर पहले हुआ करते थे, तो यहां पर यू वी डब्ल्यू है, बस यू वी डब्ल्यू की जो गुणांक है उनसे एक आव्यूह बनाएंगे, उसको ए कहेंगे। तो यहां से लिखना है दो, यहां तीन, यहां पर दस, इसमें यू वी डब्ल्यू के गुणांक हैं चार, यहां पर माइनस छह और पांच, इसमें है कितने, देखो ध्यान दें छह, नौ और ये आपका माइनस का बीस। ये तो हो गया बच्चों ए। इसके बाद में जो चर होते हैं उन चरों को हम लिखते हैं एक्स आव्यूह में, तो एक्स आव्यूह क्या हो जाएगा, ये आपको लिखना है यू वी डब्ल्यू लिखना है, स्तंभ आव्यूह पर लिखते हैं, ठीक है। और इसी प्रकार यहां से एक बी आव्यूह बनाते हैं, जो हमारा राइट हैंड में अचर दिए जाते हैं उनको लिखते हैं चार एक दो, ठीक है।
इतनी बात बच्चों समझ में आई। इसके बाद में अब वही पुरानी सी बड़ी सी प्रोसेस है क्या कि हमें भाई इसका इनवर्स ज्ञात करना है। पहला काम तो एक यहाँ और कर लेते हैं, इसके हमें डिटर्मिनेंट की वैल्यू की जरूरत पड़ती है, है ना। डिटर्मिनेंट कैसे ज्ञात करते हैं, बस सीधा हम यहाँ प्रसार करके लिख देते हैं। देखो आर वन के सापेक्ष प्रसार करें, पहले दो लिखें, इसको कैंसिल करें, माइनस माइनस प्लस छह दूनी बारह मतलब एक सौ बीस लिखें, फिर माइनस का निशान लगाओ, नौ पंचे पैंतालीस। इसके बाद यहाँ पर माइनस का तीन लिखें और यहाँ से और इसको कैंसिल करोगे तो अब बीस चौको अस्सी माइनस का हमें अस्सी लिखना है, फिर माइनस छः पंचे तीस लिखना है, ठीक है, छः पंचे तीस प्लस दस लिखना है और इसके बाद इसको कैंसिल करोगे तो नौ चौको छत्तीस यहाँ पर लिखना है छत्तीस और फिर माइनस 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 प्लस हो जाएगा छः छक्का छत्तीस, यहाँ छत्तीस प्लस छत्तीस लिख दें, ठीक है। इसके बाद सबको जोड़ के यहाँ पर लिखो, देखो दो पैंतालीस घटा दो एक सौ बीस में से, तो दस में से पाँच घटेगा तो यहाँ पाँच बचेगा और यहाँ पर बचेगा ग्यारह तो पचहत्तर हो जाएगा ना, पचहत्तर और दूनी करो सीधा डायरेक्ट लिख देते हैं डेढ़ सौ, एक सौ पचास, ठीक है। चलो एक बार लिख देते हैं, दो गुणे पचहत्तर लिख दो, दो गुणे पचहत्तर यहाँ लिखो, फिर माइनस तीन गुणे इन इसको देखो दोनों को जोड़ोगे तो माइनस का एक सौ दस हो जाएगा, प्लस में दस गुणे यहाँ से बहत्तर लिखना है। टोटल जोड़ो, टोटल जोड़ो बच्चों यहाँ पर डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, एक सौ पचास, चलो यहाँ लिख देते हैं डिटर्मिनेंट ऑफ ए बराबर एक सौ पचास तो प्लस का हो गया, माइनस माइनस प्लस ये भी हमें मिल जाएगा कितना, प्लस में तीन सौ तीस, ठीक है तीन सौ तीस, और ये भी हमें प्लस में मिलेगा सात सौ बीस, ठीक है। सबको जोड़ के बताओ कितना होगा बच्चों, तो यहाँ पर हमें जोड़ना है भैया ये साढ़े तीन सौ हो जाएगा, साढ़े तीन सौ मतलब पाँच सौ, सात सौ, बारह सौ, टोटल मिला के बच्चों बारह सौ होगा, ठीक है, जो कि आप देख पा रहे हो ये जीरो नहीं है, अगर जीरो होता तो समीकरण निकाय का हल नहीं हो सकता था, ठीक है। तो यहां पर इस समीकरण निकाय का हल है, ये हमें कंफर्म बात मिल गई। तो बच्चों अब इससे हमें सह खंड से बना आव्यूह निकालेंगे, है ना। क्या करते हैं, सह खंड से बना आव्यूह निकालेंगे। तो सह खंड से बना आव्यूह कैसे निकालते हैं, देखो यहां पर लिखे हैं आव्यूह ए के सह खंडों से बना आव्यूह, आव्यूह क्या लिखोगे, आव्यूह ए के अवयवों, आव्यूह ए के अवयवों के अवयवों के सह खंडों, सह खंडों से बना, सह खंडों से बना आव्यूह निकालेंगे, ठीक। सह खंडों से बना आव्यूह मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए आव्यूह है सी, और सी आव्यूह हम कैसे निकालते हैं थोड़ा ध्यान से समझो बच्चों। सी आव्यूह कैसे निकालते हैं, हम यहाँ लिखते हैं इसका A one one, A one two, A one three, है ना, ऐसे ही तो करते हैं। सहखंड निकालना है तो सहखंड से सीधा आव्यूह बना देते हैं। यहाँ पर देखो सहखंड एक होता है A one one, A one two, A one three.
दूसरी वाली रो के सहखंड को लिखते हैं A two one, A two two और ए टू थ्री लिखते हैं, और तीसरी वाली रो के सहखंडों को लिखते हैं A three one, A three two, A three three लिख लेते हैं, ठीक है। और इसके बाद यहां पर देखो क्या करते हैं बच्चों, ध्यान से पुरानी बात, यहां पर हम क्या करते हैं ए वन वन को एक उप सारणिक यहां पर बनाते हैं, एक यहां पर भी सारणिक बनाते हैं और यहां पर भी हम एक सारणिक बना देते हैं, ठीक है। ये सारणिक हो गया और ये भी हमारा एक सारणिक हो गया, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर एक सारणिक यहाँ, एक सारणिक यहाँ और एक सारणिक यहाँ बनाते हैं। इसके लास्ट में भी बिल्कुल तीसरी वाली रो में भी हम इसी प्रकार से तीन सारणिक बना लेते हैं, ठीक है। ए वन वन को लिखना है, ए वन वन हमेशा देखो माइनस वन की पावर वन प्लस वन मतलब ये प्लस का होता है, माइनस वन की पावर वन प्लस थ्री मतलब ये माइनस का हो जाएगा, वन प्लस टू तीन पावर हो जाएगा, माइनस वन की पावर तीन माइनस में होता है ना, तो कुछ भी याद ना रखो, प्लस पहले फिर माइनस फिर प्लस, ये माइनस ये प्लस ये माइनस ये प्लस ये माइनस ये प्लस, ऐसे घूमते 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 हम plus minus plus minus alternative positive negative positive negative करते हुए ये हम साइन इसके लिख लेते हैं, ठीक है। और इसके बाद में यहां पर ए वन वन मतलब अवयव दो है, इस दो अवयव का उपसारणिक बनाना है, ठीक है। तो यहां से बच्चों इसको कैंसिल और इसको कैंसिल करोगे, चार एलिमेंट्स लिखने हैं, कौन कौन से, माइनस छह पांच नौ माइनस बीस, क्या लिखना है, माइनस छह पांच और यहां पर नौ माइनस का बीस, ये हमें चार अवयव लिखने हैं, ठीक है। तीन अवयव ये है, इसका सहखंड यहां से इसको और इसको कैंसिल करोगे, चार पांच छह माइनस बीस लिखना है, क्या लिखोगे, चार पांच छह माइनस का बीस लिखना है, ठीक है। इसके बाद ये दस अवयव है, इसका सहखंड इसको और इसको बंद करो, पहली रो तीसरा कॉलम, तो ये चार एलिमेंट्स बचेंगे, चार माइनस छह छह नौ, चार माइनस छह चार माइनस छह छह नौ लिखना है, ठीक है। इसके बाद आ जाओ यहां पर दूसरी वाली रो को काटो, पहले वाले कॉलम को काटो, तो तीन दस नौ माइनस बीस लिखना है, तीन दस तीन दस नौ माइनस बीस, नौ माइनस का बीस लिखना है, ठीक है। इसके बाद माइनस छह का सहखंड, इसको और इसको कैंसिल करोगे तो क्या क्या बचेगा बच्चों, दो दस छह माइनस बीस, है ना, दो दस छह माइनस बीस, दो दस छह माइनस का बीस, ठीक है। चलिए पांच अवयव का सहखंड, इसको इसको कैंसिल करोगे, दो तीन छह नौ लिखना है, दो तीन छह नौ, दो तीन छह नौ, ठीक है। तीसरी वाली रो के अवयवों के सहखंड, पहले छह का सहखंड देखो, इसको और इसको, ठीक है। पहली वाली कॉलम तीसरा वाला रो कैंसिल करोगे, ये चार एलिमेंट्स बचेंगे, तीन दस माइनस छह पांच, तीन दस तीन दस और माइनस का छह और ये पांच, ठीक है।
बच्चों अभी चलो पहले इसको देखो, नौ, इस नौ का सहखंड कैसे, इसको और इसको यहां बंद करो तो दो दस चार पांच, दो दस चार पांच, दो दस चार पांच, और अंत में यहां पर ऋण बीस अवयव का सहखंड निकालोगे तो दो तीन चार माइनस छह, दो तीन दो तीन और यहां पर चार माइनस का छह निकालोगे। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से इसको हल करोगे तो क्या मिलेगा, सहखंड से बना अवयव मिल जाएगा। तो बस फिर सहखंड से बना अवयव यहां निकाल लेते हैं। देखो कैसे, इसका इसमें गुणा करो माइनस इसका इसमें, तो यहां से बच्चों पहले रफ पे करके देख लेते हैं, छह दूनी बारह प्लस का एक सौ बीस हो जाएगा माइनस और नौ पंचे पैंतालीस, यहां से हमें एक सौ बीस में से पैंतालीस घटाओ, यहां पर डायरेक्ट हम पचहत्तर लिख देते हैं। ठीक है, इसमें से इसको का गुणा फिर माइनस ये नौ पंचे पैंतालीस। ठीक है, इसी प्रकार बिल्कुल ये देखो यहां से ये माइनस का है और यहां इसका गुणा करोगे तो माइनस का बीस चौको अस्सी मिलेगा, फिर इसके बाद माइनस का चिन्ह लगाओ, छह पंचे तीस लिख दो, तो यहां से माइनस का एक सौ दस माइनस माइनस प्लस का हो जाएगा एक सौ दस। ठीक है, चलिए तीसरे वाले यहां पर देखो इसको कैसे सारणिक को हल करोगे, नौ चौको छत्तीस लिखो माइनस और ये माइनस माइनस प्लस छह का छह में गुणा छत्तीस, छत्तीस और छत्तीस यहां लिखोगे बहत्तर। करेक्ट है बच्चों। इसके बाद दूसरी वाली रोके यहां पर इसको हल करो तो यहां पर बीस या साठ लिखना है, बीस या साठ, पहला काम तो ये माइनस है और इसके बाद ब्रैकेट लगाओ, बीस या साठ माइनस का साठ लिखो, फिर इसके बाद माइनस है, है ना, इसका इसमें गुणा माइनस और दस का नौ में गुणा नब्बे लिख दो, तो बच्चों माइनस का एक सौ पचास और माइनस से गुणा करोगे तो प्लस का एक सौ पचास यहां से मिलेगा। ठीक है, इसके बाद यहां देखो, यहां ये हो गया माइनस का बीस दूनी चालीस, फिर माइनस है समझो सूत्र में, और दस छक्का साठ यहां लिखोगे, दोनों को जोड़ के लिखोगे तो माइनस का सौ मिलेगा। ठीक है, इसके बाद यहां पर आओ, इसके बाद यहां पर आओ बच्चों, ये माइनस का है और नौ दूनी अठारह, फिर माइनस छह तिया अठारह, अठारह में से अठारह घटाओ ये तो जीरो हो जाएगा। ठीक है, इसको जीरो लिख लें। इसके बाद यहां पर देखो तीन और पांच का गुणा तीन पंचे पंद्रह, फिर माइनस सूत्र में होता है और यहां दस का छह में गुणा माइनस का साठ, माइनस माइनस प्लस का साठ, तो बच्चों दोनों को जोड़ोगे पचहत्तर यहां भी मिलेगा। ठीक है, इसके बाद यहां पर आओ माइनस पांच दूनी दस लिखना है, फिर इसके बाद माइनस और दस चौको चालीस लिखना है, तो बच्चों यहां से दस में से चालीस घटाओगे माइनस का तीस, माइनस से गुणा करोगे तो प्लस का तीस लिखना है। ठीक, और बिल्कुल ठीक इसी प्रकार यहां पर भी आप देख सकते हो, यहां पर ये हो जाएगा माइनस का बारह है और ये भी हो जाएगा माइनस का बारह है, तो बारह और बारह दोनों को जोड़ोगे तो यहां से हमें ये चौबीस माइनस का मिल जाएगा। ठीक है, क्लियर बच्चों, इतनी बात समझ में आई? यहां तक तो किसी को कोई डाउट नहीं। आगे बढ़ते हैं, देखो यहां पर इसका ट्रांसपोज कर लिया जाए तो ये एडजॉइंट ए मिल जाता है। क्या करते हैं बच्चों, यहां पर इसका ट्रांसपोज कर लें, यहां पर लिख दें इसका परिवर्त करने पर एडजॉइंट ऑफ ए यहां पर लिख देना है। ठीक है, एडजॉइंट ऑफ ए बराबर क्या होता है, सी का डैश, मतलब ये जो सी निकाला है ना इसका ट्रांसपोज करके यहां पर लिख देते हैं। ठीक है, पूरी बात समझो, यहां पर एडजॉइंट ऑफ ए बराबर क्या करते हैं, यहां पर इसका परिवर्त करके लिख दें। यहां पर पचहत्तर, एक सौ दस, बहत्तर लिखा है, इसको हमें कॉलम पर लिखना है। ये हमारा पचहत्तर, एक सौ दस और ये आपका बहत्तर। ठीक है, दूसरी वाली रो को दूसरे कॉलम पर लिखना है, एक सौ पचहत्तर, ये यहाँ पर एक सौ पचास है और ये आपका माइनस का सौ है और ये आपका, ये आपका जीरो है। ठीक है, ये जीरो है। तीसरी वाली रो को तीसरे वाले कॉलम पर लिखना है तो पचहत्तर तीस यहां पर लिखना है, पचहत्तर यहां लिखना है, पचहत्तर यहां पर तीस और ये आपका माइनस में चौबीस लिखना है। ठीक है, आप समझो बच्चों, एडजॉइंट ए हो गया। इसके बाद हमें करना है ए इनवर्स निकालना है, तो ए इनवर्स बराबर फॉर्मूला होता है adjoint of A upon determinant of A. तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू बच्चों यहां पर ऑलरेडी हमने निकाल रखी है, डिटर्मिनेंट की वैल्यू ये है बच्चों बारह सौ। ठीक है, तो हम यहां से बारह सौ से भाग कर देंगे, तो एक बटे यहां लिख दें बारह सौ और इसके बाद एडजॉइंट की वैल्यू ज्यों की त्यों यहां पर लिखेंगे पचहत्तर, एक सौ पचास, पचहत्तर और इसके बाद एक सौ दस माइनस में सौ और ये आपका तीस, इसके बाद बहत्तर जीरो माइनस में चौबीस। ठीक है, क्लियर है बच्चों इतनी बात। इनवर्स निकाल लिया तो अब तो यहां पर बिल्कुल एकदम सिंपल सा काम होता है, इसका हल होता है x बराबर में a इनवर्स इंटू बी, ये हमारा फॉर्मूला होता है इसको हल करने का। ठीक है, x का मतलब यहां पता है x बाई जेड है, x का मतलब x बाई जेड नहीं बल्कि यू वी डब्ल्यू है, यू वी डब्ल्यू है। ठीक है, बाद में हम x बाई जेड में कन्वर्ट कर लेंगे। तो x बराबर है यू वी डब्ल्यू और a इनवर्स का मान है एक बटे में बारह सौ और यहां से इसको लिख देते हैं, देखो पचहत्तर, एक सौ पचास, पचहत्तर और यहां पर लिखना है एक सौ दस माइनस का सौ और तीस लिखना है, यहां लिखना है बहत्तर जीरो माइनस का चौबीस लिखना है। ठीक है, और इसके बाद में b और b आपका ये लिखा है, देखो b आपका क्या है चार एक दो है, तो आपको लिखना है चार एक और दो। ठीक है, चार एक दो लिखना है बस। यहां से देखो U V W, U V W बराबर का चिन्ह लगाओ एक बटे बारह सौ और इनका गुणा करके लिख दो। क्या करना है, पचहत्तर का चार में गुणा करना है बच्चों तीन सौ, 150 में एक का गुणा करना है तो 150 मिलेगा, 75 में दो का गुणा करना है तो 150 मिलेगा। ठीक है, चलिए बहुत अच्छी बात है। यहां पर 110 में 4 का गुणा 400, 440 हो जाएगा, 440 लिख दें, माइनस का 100 में एक का गुणा माइनस का 100 लिखो और 30 दूनी 60, यहां से हम 60 लिख लें। ठीक है, तीसरी रो का गुणा करो, बहत्तर चौको चार दूनी आठ, सात चौको अट्ठाईस, दो सौ अठासी हो जाएगा। शून्य से गुणा करोगे तो शून्य मिल जाएगा, माइनस में चौबीस दूनी अड़तालीस, यहां से माइनस का अड़तालीस लिख दें। करेक्ट है बच्चों, इतनी बात ठीक है। इसके बाद में देखो U V W, U V W बराबर एक बटे में बारह सौ, और इसके बाद जोड़ के लिखो, पहले दोनों को जोड़ो। देखो बच्चों यहां से डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, तीन सौ और तीन सौ में तीन सौ जोड़ोगे तो यहां से हमें छह सौ मिल जाएगा। यहां इसमें देखो बच्चों यहां से ये है चार सौ चालीस, साठ जोड़े तो पाँच सौ हो जाएगा, इसमें से सौ कम करोगे तो हमें चार सौ मिलेगा। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अड़तालीस यहां से चार सौ अठासी में से कम करो, आठ में से आठ घटेगा जीरो, आठ में से चार घटेगा चार और ये दो सौ चालीस मिलेगा। ठीक है बच्चों, इतनी बात सही है। चलिए बहुत अच्छी बात है। बारह सौ से डिवाइड और कर दो तो U V W, U V W बराबर, थोड़ा ध्यान से करना है बच्चों, जगह कम है, ध्यान से समझो। बारह सौ में सॉरी छह सौ में बारह सौ से भाग करोगे एक बटे दो मिलेगा, चार सौ में बारह सौ से भाग करोगे तो एक बटे तीन मिलेगा, और यहां से दो सौ चालीस है, दो सौ चालीस है, भाग करो बारह सौ से तो एक जीरो काटो और यहां से बारह दूनी चौबीस और बारह ढाई यहां से पांच, एक बटे पांच बच्चों यहां मिलेगा। कितना मिलेगा? एक बटे पांच। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। तो बच्चों यहां से आप सीधी बात है, u बराबर एक बटे दो, v बराबर एक बटे तीन, w बराबर एक बटे पांच, यहां तुलना कर दें बस, समझो आंसर आपका आने वाला। ठीक है बच्चों, यहां पर थोड़ी जगह कम, इतना नोट कर लें, फिर सीधा सीधा एकदम सिंपल सिंपल सी बात बची है कि भाई हम यहां से तुलना करके u का मान निकालें एक बटे दो निकलेगा, v का मान निकालें तो एक बटे तीन निकलेगा और w का मान निकालें तो एक बटे पांच निकलेगा। तुलना करके u का मान एक बटे दो, v का मान एक बटे तीन, w का मान एक बटे पांच। ठीक है, तो बच्चों u बराबर एक बटे दो है, इसलिए x का मान कितना हो जाएगा, यहां से आप लिख सकते हो x बराबर है एक बटे u, मतलब यहां पर एक बटे एक बटे दो करना है, बस उल्टा करके लिख दो, समझो ऐसे समझो x बराबर हो जाएगा दो। यहां से समझो ये v का मान एक बटे तीन है, इसलिए y का मान y बराबर क्या है एक बटे v है, मतलब इसका उलट के लिख दें तीन हो जाएगा। बिल्कुल ठीक इसी प्रकार यहां से z का मान कितना हो जाएगा पांच हो जाएगा। ठीक है, ये z का मान कितना है एक बटे w है। ठीक है, इसका उलट के लिखोगे तो एक बटे पांच हो जाएगा। बस ये इसका आंसर है। ठीक है, ये इसका आंसर है बच्चों। यहां पर जो ये आपकी सह खंडों से बना आव्यूह है ना, ये थोड़ी सी बड़ी प्रोसेस है, ठीक है, ये थोड़ी सी बड़ी प्रोसेस है, इसको थोड़ा ध्यान से सावधान से आपको आराम से पूरी बात समझनी है। अभी हम एक आपके पास एक थोड़ी सी ट्रिक ले आएंगे ना, इसके बाद में एक वीडियो आएगा, एक ट्रिक ऐसी बताएंगे बिल्कुल एकदम एक लाइन में ही सीधा सब कुछ, ये कुछ भी ना करना हो, सहखंड ना निकालना हो, ट्रांसपोज ना करना हो, कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, बिल्कुल एक लाइन में एकदम सीधा इसका आंसर मिलेगा। सीधा आपको ये आपका एडजॉइंट जो है ना सीधा मिलेगा एकदम, ठीक, एक सेकेंड में, केवल केवल और केवल पांच सेकंड की बात है। यहां पर जब आप, जबकि आप जब ये सारा कुछ करोगे तो निश्चित रूप से आपको कम से कम दस मिनट का टाइम लगेगा, सात से दस मिनट के बीच में आप इसको हल कर पाओगे। लेकिन हमारे पास एक ऐसी ट्रिक है जिससे आप जो है केवल और केवल पांच सेकंड में यहां से इसका एडजॉइंट ज्ञात कर पाओगे। ठीक है, तो अगले वाले वीडियो में हम आपको ये बताने की कोशिश करेंगे कि ये क्या ट्रिक है जिससे आप केवल पांच सेकंड में एडजॉइंट निकाल पाओगे। ठीक है, तो यहां तक बच्चों हो गया। इसके बाद यहां पर देखो सत्रहवां सवाल, इसको नोट करें। सत्रहवां सवाल देखो बच्चों, अंत में दो प्रश्न यहां पर हैं, सत्रहवां और अठारहवां। इन दोनों प्रश्नों में ऑप्शन वाले प्रश्न हैं, चार चार ऑप्शन दिए गए हैं, सही विकल्प को चुन के हमें लिखना है। देखो कहा गया है पहला सत्रहवां सवाल जो है इसमें कहा है कि A B C A P में है तो इस सारणिक का मान क्या होगा, ये हमें बताना है। पहले इसी को देखो बच्चों, A B C A P में है, मतलब ए बी सी तीन राशियां ए पी में कब कही जाती हैं, जब सार्वंतर समान हो, मतलब इसमें से इसको घटाएं और इसमें से इसको घटाएं, दूसरा पद से पहले पद का अंतर बराबर तीसरे पद से दूसरे पद का अंतर होना चाहिए, तो एपी में कहलाती हैं संख्याएं। तो ऐसे हम यहां पर शॉर्ट में बिल्कुल लिख दें कि अगर ये मध्य वाला जो पद है इसका दूना कर दें तो इन दोनों के योग के बराबर होता है। ठीक है, तो यहां पर पहला तो काम वही करना है, यहां लिख देते हैं चूंकि ए कोमा बी व सी एपी में है, ए बी सी काई में है, एपी में है, समांतर श्रेणी में है, अतः इसका मतलब सीधा है कि टू बी बराबर ए प्लस सी हो जाएगा। टू बी बराबर कितना हो जाएगा, ए प्लस सी। इतनी बात ठीक है। अब इस सारणिक का मान निकालो बच्चों, यहां से इस सारणिक का मान जब हम हल करते हैं तो हमारा पहला उद्देश्य ये होता है कि ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा अवयव इसके शून्य हो जाएं। हम ऐसे ऑपरेशन करें जिससे अवयव शून्य हो जाएं। तो बच्चों यहां से बड़े ध्यान से समझो, क्या कर दें भाई शून्य हो जाए, कुछ एक आध दो अवयव हमारे शून्य हो जाएं, ऐसा कुछ बताओ भाई। तो एक काम यहां से बच्चों देखो, ध्यान से समझो, ये है आपका आर वन, ये है आपका आर थ्री और ये है आपका are to. इस are to को बदल के इस प्रकार लिख दें कि इन दोनों को जोड़ें और इसमें दो का गुणा करके घटा दें। बच्चों यहां से देखो जो ऑपरेशन करना चाह रहे पहले उस ऑपरेशन को लिखो Are to को बदल के लिखें और इस प्रकार से बदल के लिखें कि are to में दो का गुणा करें और घटा दें कितना, R one plus R three को यहां से हम दोनों को जोड़ें, आर वन और आर थ्री को जोड़ के और are to में दो का गुणा करके घटा दें। देखो समझो, यहां से हम इस प्रकार से पाएंगे इसको, अगर ये ऑपरेशन लगाएंगे तो क्या मिलेगा बच्चों, आर वन को नहीं बदला गया है, आर वन को तो ज्यों का त्यों लिखना है, x plus two, x plus three और ये आपका x प्लस टू ए, इसको तो ज्यों का त्यों रखना है। Are to को बदल के लिखना है कितना, यहां से दो का पहले गुणा करो, इसमें दो का गुणा करते जाओ और इन दोनों को जोड़ के घटाते जाओ। बच्चों are to में जब दो का गुणा करोगे दो एक्स प्लस छह होगा कि नहीं, ठीक है, दो एक्स प्लस छह हो जाएगा, दो का गुणा करोगे दो एक्स और तीन में तीन दूनी छह। अब घटाना कितना है, इन दोनों को जोड़ के घटाना है, एक्स एक्स जोड़ोगे दो एक्स और प्लस चार और दो छह, इसको घटाना है, दो एक्स प्लस छह में से घटाना है, दो एक्स प्लस छह बच्चों जीरो हो जाएगा, बिल्कुल सही है, बिल्कुल ठीक। ऐसे ही यहां पर करना है, इसमें दो का पहले गुणा करोगे ये हो जाएगा दो एक्स प्लस आठ, दो एक्स प्लस आठ और घटाना कितना है, इन दोनों को जोड़ के घटाना है, एक्स एक्स जोड़ोगे दो एक्स हो जाएगा प्लस पांच तीन आठ, ठीक है, दो एक्स प्लस आठ में से दो एक्स प्लस आठ घटाओगे बच्चों यहां से हमें जीरो मिलेगा, ठीक है, क्लियर बात है, चलो बहुत अच्छी बात है। आगे यहां से भी बिल्कुल वैसे ही करना है, यहां इसमें दो का गुणा करोगे दो एक्स प्लस चार बी हो जाएगा और घटाना कितना है, इन दोनों को जोड़ के घटाओ, इसको और इसको जोड़ो, एक्स और एक्स जोड़ोगे दो एक्स हो जाएगा, प्लस में दो ए और प्लस में दो सी ऐसा हो जाएगा, ठीक है, बात क्लियर चल रही। यहां से देखो दो एक्स प्लस में यहां से चार बी और यहां देखो दो एक्स, चलो लिख देते हैं दो एक्स और यहां से माइनस का दो ए माइनस का दो सी, ठीक है, यहां से दो एक्स और दो एक्स आप कैंसिल कर दें तो अब हमें यहां से मिलेगा चार बी माइनस, यहां दोनों से माइनस का दो कॉमन लें तो ए प्लस सी ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। इसमें दो का गुणा करके इन दोनों को जोड़ के घटाओगे बच्चों ये मिलेगा, कितना मिलेगा यहां लिख देते हैं चार बी माइनस में मिलेगा माइनस का दो इंटू ब्रैकेट में ए प्लस सी, इतना मिलेगा, ठीक है, क्लियर बात हो गई। इसको भी ज्यों का त्यों लिखना है, x प्लस चार को ज्यों का त्यों, x प्लस पांच को ज्यों का त्यों और x प्लस दो सी को भी हमें ज्यों का त्यों रखना है, ठीक है बच्चों, एकदम बात क्लियर है। अब मेरे ख्याल से अगर बात क्लियर है तो और थोड़ी सी आगे वाली बात समझें तो बिल्कुल एकदम क्लियर हो जाएगी बात। देखो ध्यान दें बच्चों, यहां से हमने a प्लस सी बराबर टू बी निकाला है तो a प्लस सी बराबर टू बी यहां पर रखेंगे, जहां a प्लस सी लिखा है वहां पर टू बी लिख दें तो ये हमारा इस प्रकार से हो जाएगा x plus two, x plus three, x plus two a, यहां पर ये है जीरो, ये है जीरो। बच्चों ये अगर यहां इसको टू बी लिख दिया जाए, टू बी में टू से गुणा करोगे तो फोर बी हो जाएगा, फोर बी में से फोर बी घटाओगे बच्चों जीरो मिलेगा।
बात आई समझ में कि नहीं? यहां से हमने केवल यहां इस a प्लस सी को टू बी लिख दिया है, टू बी में टू का मल्टीप्लाई फोर बी हो जाएगा, फोर बी में से फोर बी घटेगा जीरो मिल जाएगा। इसको हमें x plus four, x plus five और x प्लस टू सी को ज्यों का त्यों लिखना है बच्चों। इसका मान जीरो होता है। बताओ क्यों जीरो होता है? आपको यहां लिखना है जीरो इसलिए होता है क्योंकि यहां पर ये दूसरी वाली जो रो है, दूसरी वाली रो, इसके सभी अवयव आपके शून्य हैं, मतलब are to बराबर जीरो। अगर किसी भी सारणिक की किसी पंक्ति के प्रत्येक अवयव शून्य हो अथवा किसी स्तंभ के प्रत्येक अवयव शून्य होता है तो सारणिक का मान शून्य होता है। तो बच्चों यहां आप देख रहे हो ये आपका जो are to है उसके सभी अवयव शून्य हैं, इसलिए हमें यहां क्या लिखना है, इसका मान जीरो लिखना है। और इसको भी आप यहां लिख सकते हो चूंकि a प्लस सी बराबर हमने टू बी लिखा है, ठीक है, a प्लस सी है उसको हमने टू बी लिखा है, बस टू बी का यहां से टू से मल्टीप्लाई फोर बी हो जाएगा, फोर बी में से फोर बी घटाओगे तो तब यहां पर शून्य लिखा है, ठीक है। तो यहां पर are to के सभी अवयव शून्य है, इसलिए इस सारणिक का मान क्या होगा बच्चों, शून्य होगा, ठीक है। यहां पर आप देखो ऑप्शन कोई होगा जिसमें जीरो लिखा होगा, वही आपका सही ऑप्शन है, ठीक है। तो बच्चों यहां से पहला ए ऑप्शन सही है, बिल्कुल सही बात है बच्चों, ए ऑप्शन आपका सही है पहला वाला, ठीक है। चलिए बिल्कुल अंतिम प्रश्न अठारहवां करते हैं। देखो अंतिम प्रश्न अठारहवां बच्चों, कहने को तो ये कहा गया कि ये आपके विकल्प में प्रश्न है ना, विकल्प में है, लेकिन अगर देखा जाए तो पूरा सॉल्व करना पड़ेगा तभी इसका हम इनवर्स लिख सकते हैं। इसी प्रकार देखो इसको भी पूरा सॉल्व किया है तब इसका आंसर शून्य आया है। बच्चों क्वेश्चन नंबर अठारहवां देखते हैं। यहाँ पर ये आव्यूह दिया गया, थोड़ी गलती हो गई, यहाँ पर x है, यहाँ पर y और यहाँ पर z है, ठीक है। इसका हमें क्या करना है, व्युत्क्रम आव्यूह ज्ञात करना है, ठीक। तो बच्चों पूरी प्रोसेस वो लंबी वाली प्रोसेस होती है जिसमें ए इनवर्स ज्ञात करना है। तो उसके लिए क्या करते हैं, पहले इसका सारणिक का मान ज्ञात करते हैं, फिर इसके बाद में सारणिक के बाद में इसमें सह खंड से बना एक आव्यूह ज्ञात करते हैं, फिर उसका ट्रांसपोज करते हैं, ट्रांसपोज करने के बाद एडजॉइंट ए मिलता है, फिर इसके बाद हम सूत्र लगाते हैं ए इनवर्स बराबर एडजॉइंट ए बटे में सारणिक का भाग करते हैं, ए के सारणिक का भाग करते हैं। इतनी प्रोसेस होती है। तो बच्चों यहां से एकदम एक शॉर्ट ट्रिक जो इसकी बात हम लोग कर रहे थे, उस एकदम शॉर्ट वाली ट्रिक समझो, एक लाइन में इसका आंसर आएगा। देखो कैसे बच्चों, पहला काम तो इसका हमें यहां से इसका आव्यूह का सारणिक ज्ञात करना है। तो इस ए आव्यूह का सारणिक कैसे ज्ञात करते हैं, देखो ध्यान से बच्चों, ये आव्यूह आपका कैसा है, ये आव्यूह आपका डायगोनल मैट्रिक्स है, मतलब यहां से केवल विकर्ण पर अवयव है, इसलिए इसको क्या कहोगे, विकर्ण आव्यूह कहोगे। अगर कभी विकर्ण आव्यूह का सारणिक ज्ञात करना हो तो बस इन डायगोनल एलिमेंट्स का आपस में गुणा कर दो तो बस इसके सारणिक का मान ज्ञात हो जाएगा बच्चों। बिल्कुल कुछ भी नहीं करना है, जो भी आपके ये एलिमेंट लिखे हैं विकर्ण पर उनका सबका गुणा कर दो, समझो इसका सारणिक का मान आ जाएगा। ठीक है बात, एक काम फिनिश। यहां से कभी भी याद रखना है, ऐसा अगर आपका कोई सारणिक मिलता हो जिसके डायगोनल पर केवल एलिमेंट है, मतलब आपका ये विकर्ण आव्यूह का सारणिक हो, विकर्ण आव्यूह का सारणिक अगर हो तो केवल विकर्ण के अवयवों का आपस में गुणा कर दें, सारणिक का मान ज्ञात हो जाएगा। ठीक, क्लियर बात है। कुछ भी सॉल्व नहीं करना है, प्रसार नहीं करना है, कुछ नहीं, बस इनका तीनों का आपस में गुणा कर दें। इसके बाद दूसरी बात, यहां पर इसका जब एडजॉइंट ज्ञात करेंगे तो एडजॉइंट के लिए भी बिल्कुल एक ही लाइन लिखनी है। देखो कैसे करते हैं बच्चों, यहां से थोड़ा ध्यान से समझना है, ये आपको यहां से पकड़ना है। हम क्या करना चाह रहे हैं, इसके एडजॉइंट की वैल्यू ज्ञात करना चाह रहे हैं, तो इस अवयव को पकड़ो, पहले हमें बाई लिखना है। क्या लिख दें बच्चों, बाई, फिर इसके बाद में बाई के बाद जीरो लिखेंगे, फिर इसके बाद ऊपर वाला अवयव ये जीरो लिखेंगे और बाद में फिर आपको बाई लिखना है। फिर से ध्यान से समझो, ये पहले बाई, फिर जीरो, फिर ऊपर वाला, फिर नीचे से आ जाओ ये वाला। ठीक है, इसके बाद में इस अवयव को पकड़ने के बाद यहां पर, यहां पर तीसरे वाले कॉलम का बीच वाला अवयव पकड़ो तो उसको लिखना है जीरो, और फिर इसके बाद जेड, और फिर इसके बाद ऊपर पहुंचो जीरो और फिर जीरो। फिर से समझो, ये जीरो जेड जीरो जीरो। ठीक है, इसके बाद में यहां पर आ जाओ बच्चों, यही बात यहां करनी है। ये आपका है जीरो, यहां पर जीरो, फिर एक्स, फिर जीरो। ठीक है, पहले लिखना है जीरो, फिर जीरो, फिर ऊपर एक्स, फिर जीरो। ठीक है, और इसके बाद जो पहली वाली रो है उसको हम रिपीट कर लेते हैं, तो लिखना है Y zero zero Y. Correct है, बस समझो हमें एडजॉइंट मिल गया। यहां से हमें क्या करना है, एडजॉइंट ऑफ ए बराबर सीधा डायरेक्ट यहां लिखेंगे, एडजॉइंट ऑफ ए बराबर क्या करना है, देखो इसका इसमें गुणा, इसका इसमें गुणा, यहां कर दो बाई का जेड में गुणा, बाई जेड माइनस शून्य, ठीक है, इसका तो शून्य हो जाएगा, बाई जेड माइनस शून्य, यहां से शून्य और ये भी शून्य, तो आपको शून्य मिलेगा। यहां से दोनों का ये शून्य माइनस शून्य, यहां भी शून्य मिलेगा। यहां पर आ जाओ, ये शून्य, ये भी शून्य, शून्य माइनस शून्य मतलब शून्य हो जाएगा। यहां से देखो z into x, z into x और ये आपका माइनस का जीरो, ठीक है, z into x minus zero मतलब z into x मिलेगा। यहां पर जीरो माइनस जीरो मतलब जीरो हो जाएगा, zero minus zero zero, zero minus zero zero, x into y minus zero, x into y. ठीक है, ये हो गया बच्चों एडजॉइंट ए, कुछ भी नहीं करना है, बिल्कुल एकदम सीधा एडजॉइंट ए हो गया। ठीक, अब यहां से इस एडजॉइंट ए का अगर हमें एडजॉइंट ए पता हो, इसके डिटरमिनेंट का मान पता हो, तो हमें ए इनवर्स बराबर फॉर्मूला होता है एडजॉइंट ए और अपॉन में डिटर्मिनेंट ए होता है बच्चों। ठीक है कि नहीं, बस यहां से ये एक्स बाई जेड से भाग करना है, एक्स बाई जेड, और ये हमारा एडजॉइंट का मान है जिसको यहां लिख दें y into z zero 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 x into z, sorry z into x, और ये जीरो, यहां से जीरो जीरो, यहां आपको लिखना है एक्स इंटू वाई, ठीक है। एक्स बाई जेड से भाग कर दो, बस आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहां से बच्चों वाई इंटू जेड ऊपर है, भाग करोगे बाई जेड कट जाएगा, एक बटे एक्स मिलेगा। यहां पर जीरो, यहां पर जीरो, यहां पर जीरो, यहां पर आपको एक बटे बाई मिलेगा, यहां पर जीरो, यहां पर भाग करने पर जीरो, यहां पर जीरो, यहां पर एक बटे जेड मिलेगा। ये इसका आंसर है। चाहो तो इसको ऐसा भी लिख सकते हो बच्चों, x की पावर माइनस एक लिख दें, जीरो जीरो, यहां पर जीरो बाई की पावर माइनस एक लिख दें, जीरो, और यहां से हमें लिखना है जीरो जीरो, यहां पर जेड की पावर माइनस एक लिख के हमें आंसर लिख देना है, ठीक है बच्चों। समझ में आई बात? एकदम शॉर्ट तरीका, एकदम बिल्कुल एकदम आसान सा तरीका है कि हमें सबसे पहले इसका सारणिक का मान ज्ञात करना है। और सारणिक के लिए हमने बताया कि अगर डायगोनल एलिमेंट केवल हो, बाकी सब अवयव शून्य हो, तो इन्हीं का आपस में गुणा कर देते हैं, ठीक है। मतलब विकर्ण अवयव का सारणिक ज्ञात करने के लिए विकर्णों के अवयवों का आपस में गुणा कर दें, बस उसका हमें डिटरमिनेंट का मान ज्ञात हो जाएगा। फिर एडजॉइंट ज्ञात करने के लिए हमने क्या बताया, एक बार फिर से समझो। यहां को, यहां इस अवयव को पहले पकड़ना है, पहले लिखना है शून्य, सॉरी बाई शून्य शून्य और बाई, पहली रो पर लिखते हैं। फिर इसके बाद ये अवयव पकड़ना है, देखो शून्य जेड शून्य और शून्य लिखना है यहां पर। इसके बाद तीसरी यहां पर आ जाओ तो शून्य शून्य एक्स और शून्य लिखना है तीसरी रो पर, और पहली वाली रो को हमें फिर से यहां पर लिख लेना है। फिर इसके बाद में हमने जैसा कि बताया कि गुणा करके सीधा सीधा हम कैसे दो अवयवों, दो आपका दो गुणे दो क्रम का अगर आपका डिटर्मिनेंट है उसका हल कैसे करते हैं, प्रसार कैसे करते हैं, भाई इसका इसमें गुणा माइनस इसका इसमें, बस वही करना है हर जगह, और सारे एलिमेंट्स यहां मिल जाएंगे तो एडजॉइंट ए हो जाएगा सीधा बिल्कुल एकदम, ठीक है। एडजॉइंट ए हमें पता चल गया, तो एडजॉइंट ए के बाद इनवर्स कैसे ज्ञात करते हैं, ये वही पुरानी प्रोसेस है, adjoint A upon determinant A, ठीक है। तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू एक्स बाई जेड है और ये एडजॉइंट ए का मान है, इसमें भाग कर दिया, ये आंसर करेक्ट बच्चों। तो इस प्रकार से आपकी ये विविध प्रश्नावली या ये कहें सारणिक का पूरा चैप्टर आपका तैयार हो रहा है, ठीक है। किसी प्रकार की बच्चों कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। बाय द वे अगर कोई समस्या भी आ रही है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमसे आप जरूर कह सकते हो, अथवा कक्षा गणित इंस्टाग्राम पर जाकर हमें मैसेज करके आप पूछ सकते हो। बच्चों यहां से नहीं, किसी प्रकार का कोई आपका प्रश्न अगर आता है और आपके यहाँ उसकी समस्या आपको लग रही है तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमसे आप जरूर पूछ सकते हो, ठीक है। तो बच्चों आज के लिए इतना ही रखते हैं, अगले वीडियो में हम लोग एक नए चैप्टर के साथ उपस्थित होंगे, ठीक है बच्चों। खुश रहें, मस्त रहें, पढ़ते रहें। Bye bye.